हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है वर्णमाला। हम लोग हिंदी टॉपिक पढ़ रहे हैं और हिंदी में है वर्णमाला। वर्णमाला क्या है? वर्णों का व्यवस्थित क्रम। वर्णों का व्यवस्थित क्रम ही वर्णमाला कहलाता है। भाषा की सबसे छोटी इकाई इसे वर्ण कहते हैं। दरअसल भाषा के तीन अंग होते हैं। भाषा के तीन अंग होते हैं। एक होता है वर्ण, एक शब्द और एक होता है वाक्य। वर्ण, शब्द और वाक्य। सबसे छोटी इकाई जो है वर्ण है। वर्णों से मिलकर शब्द बनता है, यानी कि वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं और शब्दों से मिलकर वाक्य बनता है, यानी कि शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है, यानी कि वर्णों का सार्थक समूह शब्द और शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। इसलिए भाषा की सबसे छोटी इकाई होगी वर्ण, भाषा की सबसे बड़ी इकाई होगी वाक्य और भाषा के अंग होंगे तीन, वर्ण, शब्द और वाक्य। क्योंकि वर्णों का कोई अर्थ नहीं होता है, वर्णों का अर्थ नहीं होता। एक वर्ण का क्या अर्थ होगा? हमने लिख दिया क, इसका क्या अर्थ है? कुछ अर्थ नहीं है। हमने लिख दिया ज, हमने लिख दिया उ, इसका क्या कोई अर्थ नहीं है। चाहे स्वर लिखे हों, वर्ण में स्वर और व्यंजन दोनों आते हैं, तो चाहे स्वर लिखे हैं चाहे व्यंजन लिखे हो, सिर्फ एक ही वर्ण लिखा है, उसका कुछ अर्थ नहीं निकलेगा। इसलिए वर्ण का अर्थ नहीं निकलता है। जब अर्थ नहीं निकलता है तो अर्थ के आधार पर अगर पूछा जाए तो वर्ण अर्थ के आधार पर भाषा के केवल दो अंग होंगे, शब्द और वाक्य। अर्थ के आधार पर भाषा के दो अंग होंगे, शब्द वाक्य। अर्थ के आधार पर सबसे छोटा अंग शब्द होगा, अर्थ के आधार पर सबसे बड़ा अंग वाक्य होगा। अब क्योंकि एक वाक्य लिख दिए राम, राम का क्या मतलब है? ये अर्थ तो निकल रहा है कि राम किसी का नाम है, लेकिन राम क्या, राम खा रहा है कि पी रहा है, क्या कर रहा है, दौड़ रहा है कि देख रहा है, क्या देख रहा है, क्या कर रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है ना। तो राम का कुछ पता नहीं चल रहा है। कोई भी एक शब्द लिखेंगे तो उसका कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन शब्दों का एक सार्थक समूह लेंगे, वाक्य बनाएंगे, शब्दों का सार्थक समूह, उसका भाव निकलेगा कि राम खा रहा है, राम पी रहा है, राम दौड़ रहा है, राम लड़की देख रहा है, या कुछ भी जो कुछ भी कर रहा है, उसका भाव निकलेगा। तो भाव निकलेगा तो भाव के आधार पर अगर पूछा जाए तो शब्द का भाव नहीं निकल सकता, शब्द का केवल भाव नहीं निकल सकता। और जब वाक्य बनेगा तो वाक्य का भाव तो निकलेगा, वाक्य का भाव निकलेगा। तो जब भाव निकलेगा तो भाव के आधार पर अगर पूछा जाए तो वाक्य भाषा का केवल एक ही अंग होता है, वाक्य। तो सबसे छोटा अंग भी वाक्य होगा, सबसे बड़ा अंग भी। इस बात को हम लोग पीछे वाले एपिसोड में, पीछे वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। तो भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई वर्ण है और भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई ध्वनि है। मौखिक हम लोग जब लिख रहे हैं क, उ, ज, ये सब वर्ण है और इसी को लिखे नहीं, सिर्फ बोलें क, उ, अ, आ, तो ये ध्वनि है। यानी कि मौखिक इकाई जो है ध्वनि है।
इंपॉर्टेंट शब्द है इसमें मौखिक। तो ध्वनि आंसर आप तभी देंगे जब आपसे पूछा जाए, क्वेश्चन किया जाए, तो ध्वनि आंसर तभी देंगे जब मौखिक शब्द हो। अगर मौखिक शब्द ना आए तो वर्ण आंसर देंगे। यानी कि अगर पूछा जाए कि भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई क्या है, वर्ण। और आपसे पूछा जाए कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, लिखित भी ना आंसर दिया जाए, वह मौखिक न दिया जाए, सिर्फ सबसे छोटी इकाई पूछे तो भी वर्ण ही बताएंगे, ध्वनि को नहीं बताएंगे। ध्वनि को तभी बताएंगे जब मौखिक शब्द आया। सार्थकता की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द है। सार्थकता की दृष्टि से मतलब वर्ण का अर्थ नहीं निकलता है, सार्थक मतलब सात अर्थ, तो अर्थ की दृष्टि से भाषा केवल दो अंग होते हैं ना, छोटा शब्द होगा बड़ा वाक्य होगा, अभी बताया मैंने। पूर्णता की दृष्टि से भाषा की सबसे छोटी इकाई वाक्य होगा। पूर्णता का मतलब कि भावार्थ। उच्चारण के आधार पर वर्णों की संख्या 45 होती है। अब कौन कौन से कैसे होते हैं अभी बताएंगे, आगे देखेंगे। कुल वर्णों की संख्या 52 होती है। 52 कैसे? 33 व्यंजन होते हैं, 11 स्वर होते हैं, 4 संयुक्ताक्षर होते हैं, 2 अयोगवाह होते हैं और 2 द्विगुण व्यंजन होते हैं। तो इस प्रकार से 52 हो जाते हैं। मूल रूप में वर्णों की संख्या 44 होती है, 33 व्यंजन और 11 स्वर 44 होते हैं। व्यंजनों की संख्या दरअसल व्यंजनों की संख्या 33 होती है। व्यंजनों की संख्या 33 होती है। हम लोगों ने तो छोटे जब थे तो 36 पढ़ा था, तो उस समय 36 जो पढ़ा था उसमें से छ, त्र और ज्ञ, छ त्र ज्ञ को निकाल दीजिए, छ त्र ज्ञ के व्यंजन नहीं माना जाता है, छ त्र ज्ञ को संयुक्ताक्षर कहा जाता है, इन्हें हम बोलेंगे संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर, संयुक्ताक्षर का मतलब संयुक्त अक्षर जिसमें कई अक्षर से मिलकर बना हो। इस संयुक्ताक्षर में चार आते हैं, छ त्र ज्ञ और एक स्र भी आता है, छ त्र ज्ञ और स्र चार आते हैं। तो छ बना है क प्लस श और प्लस अ से, र बना है त प्लस र और प्लस अ से, ज बना है ज प्लस ज प्लस य, य है ये प्लस अ से, स्र बना है श प्लस र और प्लस अ से। तो ये है क्योंकि इनमें दो दो व्यंजन मिल रहे हैं, यहाँ क और श दोनों मिल दो व्यंजन मिल रहे हैं, र में भी दो व्यंजन मिल रहा है, एक स्वर मिल रहा है, यहाँ भी ज में भी दो व्यंजन मिल रहे हैं, एक स्वर मिल रहा है, या ये वाला जो है य है, य। उसी प्रकार स्र में भी स और र दो व्यंजन मिल रहा है, एक स्वर मिल रहा है। तो क्योंकि दो दो व्यंजनों से मिलकर और एक स्वर से मिलकर बना है, इसीलिए इन्हें संयुक्ताक्षर कहते हैं। इन्हें व्यंजन की श्रेणी में नहीं रखते हैं, इसलिए व्यंजनों की संख्या 33 होती है। स्वरों की संख्या स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। अब हम लोग छोटी कक्षाओं में तेरह पढ़े थे, अ, आ, छोटी बड़ी छोटाऊ बड़ाऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह। इसमें से जो अंग और अह है, अंग और अह, ये जो है इन्हें हम स्वर नहीं मानेंगे, इन्हें हम स्वर नहीं मानेंगे, इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। अयोगवाह। तो अयोगवाह कितने होते हैं? अयोगवाह दो होते हैं, अंग और अह, जिनमें से दो अयोगवाह हैं, दोनों में से अलग अलग नाम देते हैं। अयोगवाह अंग को अनुस्वार बोलते हैं, अनुस्वार, और अयोगवाह अह को विसर्ग बोलते हैं। तो ये दोनों अलग, अयोगवाह का मतलब अ मतलब नहीं, योग मतलब जुड़ना और वाह मतलब वहन होना, यानी कि जो जुड़कर वहन नहीं होते हैं, जो जुड़कर वहन नहीं होते मतलब यानी कि ये व्यंजन है ना, ये व्यंजनों में पढ़े, सॉरी स्वर हैं, स्वरों में पढ़े थे छोटे बच्चे, छोटे क्लासों में, हालांकि अब स्वरों से बाहर किया गया है, लेकिन छोटे क्लास में स्वरों पढ़े थे। तो स्वर जब है तो व्यंजनों के साथ जुड़कर वहन नहीं होती है। अयोगवाह यानी कि जो व्यंजनों के साथ जुड़कर वहन नहीं होते, क्यों नहीं होते? क्योंकि व्यंजनों के साथ जुड़कर इन्हें नहीं लिखा जाता है अंग और अह को। कैसे नहीं लिखा जाता आगे डिस्कस करेंगे इसके बारे में फिर से। स्वर क्या होता है? फिलहाल स्वर क्या होता है? वे ध्वनियां जिनका उच्चारण निर्बाध गति से अर्थात स्वतंत्र रूप से होता है। निर्बाध गति से मतलब उनका उच्चारण करने में कोई बाधा उत्पन्न नहीं होगी, निर्बाध यानी कि कोई बाधा उत्पन्न नहीं होगी, यानी कि अ, आ, इ, ई, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, इस प्रकार से हम निर्बाध गति से उसका उच्चारण कर पा रहे हैं। स्वतंत्र मतलब इनका उच्चारण करने के लिए किसी अन्य शब्द की, सॉरी, किसी अन्य वर्ण की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे अ, आ, ई, ई, यू, उ, री, ए, ऐ, ओ और औ, इन्हें उच्चारण करने की किसी की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जबकि व्यंजनों का अगर हम उच्चारण करें जैसे क, ख, ग, ज, झ, जैसे हम बोलें ख तो ख बोलेंगे ख, लास्ट में अ आ जाएगा, अ की ध्वनि सुनाई लगने लगेगी। ज, कुछ भी बोलेंगे तो लास्ट में अ की ध्वनि सुनाई सुनाई देने लगेगी। तो इसलिए माना जाता है कि स्वरों में क्या है, व्यंजनों में क्या है, स्वर जुड़े रहते हैं। जैसे क में क्या है, क बना है, आ, क आधा और प्लस अ से बना है क। इसी प्रकार से सभी व्यंजनों में स्वर जुड़े रहते हैं, यानी कि व्यंजनों की व्यंजन जो है स्वरों की सहायता से लिखे और बोले जाते हैं। व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से, जबकि स्वरों का स्वर जो है स्वतंत्र रूप से होते हैं, इनके लिए व्यंजन की सहायता नहीं होती है। इसलिए इन्हें वे ध्वनियां जिनका निर्बाध गति से उच्चारण हो और स्वतंत्र रूप से होता है उन्हें स्वर बोलते हैं। और व्यंजन फिर क्या बोलेंगे? वे ध्वनियां जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उन्हें व्यंजन कहते हैं। स्वरों की कुल संख्या ग्यारह होती है, जबकि मात्राओं की कुल संख्या दस होती है। अभी देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अपभ्रंश में स्वरों की संख्या आठ थी।
अय और आओ, अय और आओ जो है बाद में जोड़े गए हैं, ये अपभ्रंश के समय नहीं थे। तो आपसे क्वेश्चन भी यही बनाया जाता है कि अपभ्रंश में कौन सा स्वर नहीं था। तो ध्यान देंगे अय और औ। जब वृद्धि संधि पढ़ेंगे तो वृद्धि संधि में देखेंगे कि वृद्धि किस जिस चीज का होता है, तो वृद्धि रूप जो होता है, वृद्धि जहां बनता है वही नहीं होता था अपभ्रंश में। तो वृद्धि होकर अय बनता है और औ बनता है, तो अपभ्रंश में ये दोनों नहीं थे, बाद में जोड़े गए हैं दोनों को। तो अपभ्रंश में स्वरों की संख्या आठ थी। अ की कोई भी मात्रा नहीं होती है, इसलिए अ को उदासीन स्वर कहते हैं, क्योंकि कोई मात्रा नहीं होती इसलिए इसे न्यूट्रल या उदासीन स्वर कहते हैं। इसे अवग्रह स्वर भी कहते हैं। अवग्रह क्या मतलब है अभी बताते हैं। अभी फिलहाल ये देखें, ये अ आ ई ई उ री ए आई ओ, ये स्वर लिखा गया है। ये स्वर जो है इनकी संख्या, इसको मिटा, इनकी संख्या जो है ग्यारह है। एक दो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। आप देख रहे हैं कि स्वरों की संख्या ग्यारह है, लेकिन मात्राओं की संख्या दस फिर क्यों बताएं? क्योंकि अ की कोई मात्रा नहीं, ये तो पड़ी पाई है, ये पड़ी पाई है, ये मात्रा नहीं है। ये आ, ए की मात्रा है, आ की मात्रा है, ये छोटी की मात्रा है, ये बड़ी की मात्रा है, ये छोटाओं की मात्रा, ये बड़ाओं की मात्रा, ये री की मात्रा। ये अंतर समझ लीजिएगा छोटाओं में और री में। ये ए की मात्रा, ए की मात्रा, ओ की मात्रा और औ की मात्रा पहले से जानते होंगे आप। तो ये सब मात्राएं हैं। तो स्वरों की संख्या ग्यारह हो गई, मात्राओं की संख्या दस हो गई। किसकी मात्रा नहीं मिली हमें? अ की कोई मात्रा दृश्य दृश्य रूप में अ की कोई मात्रा हमें नहीं मिली। और क्योंकि दृश्य रूप में अ की कोई मात्रा नहीं मिली इसलिए अ को उदासीन स्वर कहे हम। अयोगवाह, अयोगवाह हमने बताया, और अंग और अह को अयोगवाह बोलते हैं, जिसमें से अंग को अनुस्वार कहते हैं और अह को विसर्ग बोलते हैं, अह को विसर्ग बोलते हैं। अयोगवाह का मतलब ये व्यंजनों के साथ जुड़कर वहन नहीं होते हैं, यानी कि व्यंजनों के साथ जुड़कर ये किसी शब्द का निर्माण नहीं करते। वहन होने का मतलब किसी शब्द का निर्माण नहीं होते। हाँ, अलग से जुड़ सकते हैं, वो अलग बात है, अलग से जुड़ सकते हैं, लेकिन व्यंजनों के साथ जुड़ जुड़ते नहीं है बीच में। अलग से जुड़ेंगे तो जैसे प्रातः, जैसे प्रातः काल, प्रातः काल में अह जुड़ा हुआ है, अह जुड़ा हुआ है तो जो है कि अह जो जुड़ा हुआ है वो अलग से जुड़ा, उसके बारे में अलग से हम थोड़ा सा वर्ण विश्लेषण जब पढ़ाएंगे इसी टॉपिक में वर्ण विश्लेषण, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे इस कैसे होता है। तो थोड़ा सा इस पर थोड़ा धैर्य धारण करें। वर्ण जो है दो प्रकार के होते हैं, अभी हमने बताया, या तो वो व्यंजन होता है या तो स्वर होता है। स्वर और व्यंजन दोनों के मिलाकर हम लोग वर्ण बोलते हैं, वर्ण। तो वर्ण में स्वर भी आ सकता है, व्यंजन भी आ सकता है। स्वरों की संख्या हमने बताया ग्यारह होती है और मात्राओं की संख्या सिर्फ दस होती है। तो स्वरों की संख्या ग्यारह और व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है।
छत्तीस में से कौन कौन है? छत्र स्र नहीं होते हैं, वो संयुक्ताक्षर होते हैं। तो छत्र और स्र भी, छत्र तीन होते हैं और एक स्र, तो चार संयुक्ताक्षर, तो संयुक्ताक्षर चार होते हैं। इनमें से अंग और अह को अयोगवाह का में श्रेणी में रखा गया, अलग होते हैं। तो इसलिए वर्ण को दो आधार भाग भागों में बांटेंगे, एक स्वर और एक व्यंजन। स्वरों की संख्या ग्यारह और व्यंजनों की संख्या तैंतीस। अब वर्गीकरण करेंगे और वर्गीकरण में पहले करेंगे स्वरों का वर्गीकरण, फिर करेंगे व्यंजनों का वर्गीकरण। तो आते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, स्वरों का वर्गीकरण। स्वरों का वर्गीकरण, वर्गीकरण करने के लिए सबसे पहले आधार लेंगे, किस आधार पर हमने वर्गीकरण किया है, किस आधार पर किया है। जैसे मान लीजिए एक कक्षा को दो भागों में बांटना है, एक कक्षा में पचास लड़के सौ लड़के हैं, तो सौ लड़कों को दो भागों में बांटना है, तो किस आधार पर बांटेंगे? एक आधार ये हो सकता है कि आप लड़के को अलग कर दीजिए, लड़कियों को अलग कर दीजिए, ताकि देख दाख के नैन बट्टा न कर पाए या जो कुछ भी है। तो इस आधार पर यानी कि लिंग के आधार पर बांट सकते हैं। एक ये हो सकता है कि नाम के ए से जे तक के नाम वाले को एक कक्षा में कर दीजिए और के से जेड तक के नाम वाले को एक कक्षा में कर दीजिए, तो नाम के आधार पर बांट सकते हैं। एक ये हो सकता है कि लंबाई के आधार पर बांट दीजिए, जो लंबे लंबे बच्चे हैं उन्हें एक कक्षा में कर दीजिए, जो मेटा भर के छोटे छोटे बच्चे हैं उन्हें अलग कक्षा में कर दीजिए, तो ऐसा भी हो सकता है। मतलब आधार क्या है, बांटने का आधार क्या है। तो इसी प्रकार से स्वरों का जब हम वर्गीकरण कर रहे हैं तो वर्गीकरण करने का आधार क्या है, तो सबसे पहले आधार ही देख लेते हैं। आधार एक आधार होगा उच्चारण प्रयत्न। उच्चारण प्रयत्न के आधार पर। तो उच्चारण प्रयत्न का मतलब कि उच्चारण जब उच्चारण करने का जब हम प्रयत्न कर, कर रहे हैं तो किस प्रकार से प्रयत्न कर पा रहे हैं, इसके आधार पर। एक आधार होगा इतिहास, उत्पत्ति, स्रोत, उद्गम के आधार पर। उत्पत्ति मतलब उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, कहाँ से वो पैदा हुआ है, उसका उद्गम कहाँ से हुआ है, उसका इतिहास क्या है, कहाँ से आया है, इसके आधार पर। एक आधार होगा हमारा उच्चारण कालमान। उच्चारण काल, काल का मतलब समय होता है, मान का मतलब मात्रा, तो समय की मात्रा। उच्चारण का मतलब उच्चारण करना, बोलना, तो उसको उच्चारण करने में कितना समय लग रहा है, इसी को हम बोलते हैं मात्रा। उच्चारण करने में कितना समय लग रहा है, इसी को मात्रा बोलते हैं, तो मात्रा के आधार पर। और एक वर्गीकरण का आधार होगा उच्चारण स्थान। जब हम उच्चारण उसका कर रहे हैं तो हमार हमारे मुख से, हमारे शरीर के किस भाग से उसका उच्चारण हो रहा है। क्या हम कंठ से उच्चारण कर रहे हैं, क्या हम तालु से उच्चारण कर रहे हैं, क्या हम मूर्धा से उच्चारण उच्चारण कर रहे हैं, या दांत से या ओठ से, कहाँ से उच्चारण कर रहे हैं। तो इसलिए उच्चारण स्थान के आधार पर वर्गीकरण एक होगा। बारी बारी से देखते हैं सभी वर्गीकरण को।
उच्चारण प्रयत्न के आधार पर, उच्चारण प्रयत्न के आधार पर मतलब अभी हमने बताया कि उच्चारण करने का प्रयत्न किस प्रकार से कर रहे हैं, ये दो भागों में बांट सकते हैं इसको, एक आभ्यंतरिक प्रयत्न, एक आंतरिक प्रयत्न। आभ्यंतरिक प्रयत्न का मतलब कि जो तुरंत अंदर है, यानी कि हमारे मुंह के तुरंत अंदर है, उसे आभ्यंतरिक, अभी प्लस अंतर, यानी कि अभी तुरंत मतलब तुरंत, तुरंत जो अंदर है, जैसे मुख, जिह्वा, दांत, ओठ, ये हमारे शरीर के तुरंत अंदर है ना, इसलिए इनके आधार पर, जैसे मुख खुलने के आधार पर, मुख किस प्रकार से खुल रहा है, कितना खुल रहा है इस आधार पर, जिह्वा के आधार पर, जीभ किस प्रकार से क्रिया है जीभ के जिह्वा के आधार पर, ओष्ठाकृति के आधार पर, ओठ भी तुरंत अंदर है, जीभ भी तुरंत अंदर है, इनके आधार पर, नासिका के आधार पर, नाक भी तुरंत अंदर है, तो इसके आधार पर इन सब आधारों पर वर्गीकरण करेंगे। आंतरिक प्रयत्न में जो अंदर की बात है, इनसे अंदर जाएंगे, अंदर तो स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर और श्वास वायु की मात्रा के आधार पर। स्वर तंत्रियों में कंपन का मतलब है कि जब हम किसी का उच्चारण कर रहे हैं तो हमारे शरीर में जहां जहां से उच्चारण हो रहा है वहां वहां से अथवा उसके आसपास से कोई कंपन हो रहा है क्या, उसका उच्चारण करने में वाइब्रेशन हो रहा वाइब्रेशन हो रहा है, जो हवा में हवा बीच में आ, आ रही है उसमें क्या वाइब्रेशन हो रहा है, कंपन हो रहा है। अगर कंपन हो रहा है तो उसी को बोलेंगे स्वर तंत्रियों में कंपन के आधार पर। और अगर कंपन होता है उच्चारण करने में तो सघोष स्वर बोलेंगे, और अगर कंपन नहीं होता है तो अघोष स्वर बोलेंगे। अभी बताएंगे कैसे। और नेक्स्ट होगा आंतरिक प्रयत्न में ही श्वास वायु की मात्रा के आधार पर, यानी कि हम बोलते हैं तो हमारे मुख से कितना कितनी मात्रा में श्वास वायु मिल निकलती है, यानी कि हवा कितनी मात्रा में निकलती है। तो जब हम किसी चीज़ को उच्चारण करते हैं, बोलते हैं, तो मुख से हवा निकलती है, तो मुख से हवा निक, निकलती है तो कितनी मात्रा में निकलती है उसके आधार पर। एक अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में हवा निकलती है तो उसे बोलेंगे महाप्राण स्वर, और कम मात्रा में निकलती है तो उसे अल्प प्राण स्वर। इसके बारे में भी बताएंगे। तो ये है श्वास वायु की मात्रा, अर्थात कितने मुंह से हवा निकलती है उसके आधार पर। अब किसी की हवा कहीं और से निकलती है तो इसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। आंतरिक प्रयत्न, अभ्यांतरिक प्रयत्न हमने बताया, अभ्यांतरिक प्रयत्न अभी प्लस अंतर, यानी जो तुरंत अंदर है मुंह से, वहां से, यानी कि मुख खुलने के आधार पर, इसी को बोलते हैं तालु की स्थिति। तालु की स्थिति मतलब तालु ये होता है, जैसे ये कोई आदमी है, यहाँ इसका मुंह है, यहाँ इसका गला है, गला यहाँ, और इस गले पर यहीं कंठ बोलते हैं, यहाँ पर कंठ होता है, कंठ इसको बोलते हैं। ये मुख है, ये मुख है, और अंदर से ये जो इसका मस्तिष्क है, मस्तिष्क की छत जो नीचे से है, तो यहाँ से जो उसे तालु बोलते हैं, इसी को हम तालु बोलते हैं। तालु का मतलब जहाँ से आप कभी कभी पोहा खाते हैं, चिवड़ा जैसे बोलते हैं, चूहा चिवड़ा अथवा पोहा, अथवा आपके क्षेत्र में जो कुछ बोलते हो, तो चिवड़ा जा खाते हैं अथवा पोहा खाते हैं, तो कभी कभी कच्चा खाते हैं तो आपके तालु में जाकर चिपक जाता है कभी कभी, तो उसी को तालु बोलते हैं।
उसके आधार पर चार भागों में बांटने के एक समृद्ध स्वर, क्लोज बाबेल। इंग्लिश इसका ध्यान देंगे, सबका ध्यान नहीं देना, सिर्फ इसी का ध्यान है, क्योंकि ये इंग्लिश से कंफर्म ज़्यादा होगा। समृद्ध स्वर क्लोज बाबेल और विवृत स्वर ओपन बाबेल, अर्ध समृद्ध हाफ क्लोज और अर्ध विवृत हाफ ओपन। समृद्ध और विवृत, समृद्ध और विवृत में एक क्लोज है एक ओपन है, इतना तो पता है, लेकिन कौन सा क्लोज है कौन सा ओपन है बाद में भूल जाएंगे, अभी तो याद रहेगा बाद में भूल जाएंगे। तो इसके लिए क्या होगा, इसमें दो बार व व आया है, में विवृत में दो बार व आया है और समृद्ध में केवल एक ही बार व आया है। तो इसमें दो बार आया है तो इसी इसको ओपन कर दो, फिर ओ लगा दो, यहाँ पर ओ से शुरू कर दो, और यहाँ पर एक ही बार आया तो इसलिए ओ से शुरू मत करो, तो ओ से शुरू किया तो ओपन हो गया ये। तो विवृत का मतलब होता है ओपन, विवृत स्वर मतलब ओपन वावेल, और समृद्ध का मतलब होता है क्लोज। इतना समझ में आ गया। अब अर्ध समृद्ध का मतलब हो जाएगा हाफ क्लोज और अर्ध विवृत का मतलब होगा हाफ ओपन, सीधी सी बात है। अब विवृत ओपन क्या होता है? ओपन का मतलब है जिसका उच्चारण करने पर मुख पूरा खुल जाए, जिसका उच्चारण करने पर मुख पूरा खुल जाए। जैसे आ, आप लोग देखेंगे ध्यान, छोटे बच्चे जब होते हैं, अब छोटे बच्चों को मुंह में दवा ववा डालना होता है या कुछ भी ऐसा करना होता है, दांत तो देखना होता है उनका कितना दांत आया, कितना जमा है, कितना नहीं आया है। तो क्या करते हैं बेटा, आ करो, आ करो, आ, तो आ करता है। जब आ करता है तो पूरा मुंह उसका खुल जाता है, और जब पूरा मुंह खुल जाता है देख लेते हैं तो आ क्या होगा, विवृत स्वर में आ जाएगा, ओपन में आ जाएगा। जब पूरा खुलेगा, पूरा मुंह उसको बोलने पर पूरा मुंह खुलेगा तो ओपन बोलेंगे, विवृत स्वर बोलेंगे। अब मुंह उसको बंद, उसको बोलने पर मुंह बंद रहेगा पूरा तो इसको समृद्ध बोलेंगे, क्लोज बाबेल। जैसे ई ई उ उ, ई ई उ उ, ऐसे हम दोनों को बोल रहे हैं, अथवा री बी सी में आएगा री भी, तो ई ई उ उ री इसे बोल रहे हैं तो मुंह बंद ही रह रहा है, लगभग बंद ही रह रहा है, खुल नहीं रहा है। हाँ, ओठ की आकृति अलग हो रही है, उसकी वो चीज़ अलग है, क्योंकि हम लोग ओठ की आकृति पर नहीं पढ़ रहे हैं, हम लोग तालु की स्थिति के आधार पर अथवा मुख खुलने के आधार पर पढ़ रहे हैं ना, मुख खुलने के आधार पर, तो मुख बंद ही हो रहा है तो बोलने पर ई ई उ उ इसको बोले मुख बंद हो रहा है, इसलिए ये संवृत स्वर में आएंगे, क्लोज बाबेल्स में आएंगे। अब अर्ध संवृत और अर्ध विवृत में आएगा, क्या आएगा? अर्ध विवृत, हाफ ओपन, पूरा ओपन कौन सा था? आ था, आ आ पूरा ओपन था, यानी कि विवृत स्वर था। तो आ का छोटा भाई है अ, आ का छोटा भाई अ है, तो ये पूरा ओपन था तो ये आधा ओपन हो जाएगा, सीधी सी बात है। तो ये पूरा ओपन में तो आधा ओपन यानी कि अर्ध विवृत में हाफ ओपन में अ को डाल देते हैं, अ को। उसके बाद अ ई, आगे हम लोग इसको एक बार और देखेंगे कि देखिए इसको बचा क्या हमारे पास, इतना तो हो गया।
आ को हम समझ गए कि आ बोलने पर बेटा आ करो तो आ ओपन है, आ का छोटा भाई अ है तो ये आ हाफ ओपन हो जाएगा। उसके बाद ई ई उ उ री, इनको बोलने पर मुंह लगभग बंद रह रहा है तो इसको ये संवृत में आ जाएगा, क्लोज में आ जाएंगे ये पांचों। बचा क्या? ए आई ओ औ बचा, ए आई ओ औ, ये चार बचे हैं। इन चारों को कैसे निर्धारित करेंगे? तो ए जो है अ प्लस ई से बना है, अ प्लस ई से बना है आई, आई जो है अ प्लस ए से बना है, ओ जो है अ प्लस उ से बना है औ, और जो है ये औ जो है अ प्लस ओ से बना है। ये जो दोनों दोनों हैं, ये जो दोनों हैं ये आ जाएंगे ये अर्ध विवृत में, हाफ क्लोज में, अ के साथ आ जाएंगे। अ के साथ क्यों आएंगे? क्योंकि यहाँ पर प्राथमिकता हम देंगे इन दोनों को, ये दोनों जो हैं ई और उ, ई और उ, यहाँ पर प्राथमिकता देंगे ई और उ को, ई उ, ई उ, ई उ कहाँ है, कहाँ है? तो सम विवृत में है, सॉरी समवृत स्वर में है, क्लोज में है, तो ई उ के क्लोज में है, तो ई उ से कौन बन रहा है? ये वाला ए और आई ओ बन रहा है। तो ए और ओ को हाफ में भी, हाफ विवृत में रख देंगे, हाफ हाफ को समवृत में रख देंगे, हाफ क्लोज में रख देंगे। समझ में आ गया? यानी कि ई उई उ उ री ये सब किसमें है? क्लोज वाले में है। अब क्लोज वाले में है और इन्हीं से ये दोनों बन रहे हैं, इन्हीं के जोड़ से ई और उ के जोड़ से बन रहे हैं ए और ओ। तो इन ए और ओ को दोनों को रख देंगे हाफ क्लोज में, हाफ क्लोज, समझ में आ गया? तो हाफ क्लोज में इन दोनों को रख देंगे। बचा क्या? ए और ओ, तो ए और ओ को रख देंगे हाफ ओपन में, इसे हाफ ओपन में रख देंगे। इतना समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं जिह्वा के आधार पर। जिह्वा के आधार पर पांच तीन प्रकार के होते हैं, अग्रस्वर, मध्यस्वर और पश्चस्वर। अग्रस्वर, मध्यस्वर और पश्चस्वर। अग्र का मतलब कि अगर ये जीभ है आपके पास, अग्र का मतलब यह होता है ये आगे वाले, अगर जीभ के आगे वाले भाग से उच्चारण हो रहा है तो उसे अग्रस्वर बोलेंगे, जीभ के पीछे वाले भाग से उच्चारण हो रहा है तो उसको पश्चस्वर बोलेंगे, और जीभ के बीच वाले भाग से उच्चारण हो रहा है तो उसे मध्य स्वर में बोलेंगे। तो मध्य स्वर में केवल अ आता है, बोले अ अ अ, तो जीभ के मध्य से, बस इसी को याद कर लीजिए, मध्य स्वर में अ आता है, क्योंकि आपको समझने में कठिनाई होगी, आप बोल कर पता नहीं कर पाए ना कर पाए, तो याद कर लें सिर्फ एक को कि मध्य स्वर में अ आता है। उसके बाद आ, उ उ, ओ, औ, जितने भी स्वरों को लिखने से पहले तीन बनाना पड़ता है, तीन, जितने भी स्वरों को लिखने से पहले तीन बनाना पड़ता है वो तीसरे नंबर पे आता है। तीसरा का मतलब पश्च स्वर में आएंगे। तो आ बनाना है तो भी तीन बनाना है, उ बनाना है तो भी तीन बनाना है, बड़ा ऊ बनाना है तो भी तीन बनाना है, पहले ओ बनाना है तो तीन बनाकर ऐसे बनाएंगे, औ बनाना है तो तीन बनाकर ऐसे बनाएंगे। यानी कि जितने भी स्वरों को लिखने के लिए पहले तीन बनाना पड़ता है इस प्रकार से, तो वो तीसरे नंबर यानी कि पश्च स्वर में आ जाएंगे। सीधी सी बात है। अ को छोड़कर, अ किस में आएगा? मध्य स्वर में आएगा। बाकी जो बचा उसको अग्र स्वर में रख दीजिए, ई ई ए आई या री। नेक्स्ट है ओष्ठाकृति के आधार पर। नेक्स्ट है ओष्ठाकृति के आधार पर। नेक्स्ट ओष्ठाकृति के आधार पर। ओष्ठाकृति का मतलब कि ओठ की आकृति किस प्रकार की हो रही है, जब इसको हम उच्चारण कर रहे हैं तो ओठ की आकृति किस प्रकार से होती है। तो दो प्रकार से होती है, या तो अवृत्तमुखी हो सकती है या तो वृत्तमुखी हो सकती है। मुखी मतलब मुख और वृत्त का मतलब वृत्त, यानी कि वृत्त मतलब गोल, यानी कि ओठ जो है और मुख जो है गोल अगर हो सकता है अथवा नहीं हो सकता। अगर ओठ उसको उच्चारण करने पर ओठ गोल हो जाएगा, गोलाकार धारण कर लेगा तो उसे वृत्तमुखी बोलेंगे, और दो गोलाकार धारण नहीं करेगा तो अवृत्तमुखी बोलेंगे। तो उ उ उ उ ओ औ, उ उ ओ औ बोलेंगे तो ओठ गोलाकार हो जाएगा। बोल कर देख सकते हैं उ उ ओ औ, तो इसको बोलने से ओठ गोलाकार हो जाएगा, इसलिए ये जो है वृत्तमुखी में हो जाएंगे और बाकी जो भी बचेंगे अवृत्तमुखी कहलाएंगे, अ आ इ उ ए ऐ। तो वृत्तमुखी को याद कर लेंगे, उसके बाद बाकी सब याद हो जाएगा। वृत्तमुखी में बस यही है उ उ, तो आपको ऐसे ही याद होगा, उसे ओ औ ये भी हो जाएंगे। नासिका के आधार पर ये उ उ तो आपको पता ही होगा, उ उ की गोलाकार धारण करता है उ को बोलने से। ओ भी कै, कैसे बना है? ओ प्लस उ से बना है, तो ये भी गोलाकार में आ जाएगा। और औ जब ये गोलाकार में आ गया तो ये कैसे बना? औ प्लस ओ से बना है, तो ये भी गोलाकार में आ जाएगा। और बाकी सब अर्ध गोलाकार में आ जाए, बिना गोलाकार में आ जाएंगे, नहीं अवृत्तमुखी में आ जाएंगे। नासिका के आधार पर, नासिका के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक अनुनासिक हो सकता है, एक निर्नुनासिक हो सकता है। अनुनासिक का मतलब कि अनुनास, निर मतलब नहीं, नास, अनुनासिक का मतलब जिनका उच्चारण नासिका से होता है और निरासिक मतलब जिनका उच्चारण नासिका से नहीं होता है। तो अनुनासिक यानी कि जैसे आ, आ, ई, ई, उ, हूँ।
ई, ऐ, ओ, औ, यानी कि इनका उच्चारण नासिका से होता है, ऐ, ओ, औ, इस प्रकार से, तो इन्हें अनुनासिक बोलते हैं। यानी कि स्वरों के ऊपर अगर चंद्रबिंदी लगा दें तो अनुनासिक बन जाते हैं। सीधी सी बात यह है कि स्वरों के ऊपर अगर चंद्र बिंदु लगा दें तो अनुनासिक बन जाता है। जहाँ पर कोई मात्रा नहीं होती है ऊपर, वहाँ पर इस प्रकार से चंद्रबिंदी लगाते हैं, और जहाँ पर कोई मात्रा होती है वहाँ पर सिर्फ बिंदी लगाते हैं और इसी को चंद्रबिंदी समझ लेते हैं। जैसे आय है, आय, तो यहाँ मात्रा है ऊपर तो सिर्फ बिंदी लगा देंगे, इसी को चंद्रबिंदी मान लेंगे। जैसे ओ है, ओ है तो यहाँ पर मात्रा है तो इसी यहाँ बिंदी लगा देंगे, इसी को चंद्रबिंदी समझ लेंगे। आ है तो यहाँ ऊपर कोई मात्रा नहीं है तो यहाँ पूरा चंद्रबिंदी लगाएंगे। तो जहाँ पर चंद्रबिंदी लगा दे, जिन स्वरों पर चंद्रबिंदी लग जाएगा उसे अनुनासिक बोलेंगे, क्योंकि उनका उच्चारण नासिका से होने लगेगा। और चंद्रबिंदी नहीं लगेगा, साधारण रूप में रहेंगे तो उन्हें निर्नुनासिक बोलेंगे। अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, यानी कि साधारण रूप में, अपने रूप में, बिना चंद्रबिंदी के। अब है आंतरिक प्रयत्न। हमने पीछे बताया था आपको, हमने पीछे आपको बताया था कि प्रयत्न ये इस प्रकार से उच्चारण प्रयत्न के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, आभ्यंतरिक प्रयत्न, आंतरिक प्रयत्न। आभ्यंतरिक प्रयत्न का मतलब कि मुख के जस्ट तुरंत अंदर, इसमें मुख खुलने के आधार पर इसमें चार भागों में बांटे थे, संवृत, अर्धसंवृत, विवृत, अर्धविवृत। जिह्वा के आधार पर तीन भागों में बांटे थे, अग्र स्वर, पश्च स्वर और मध्य स्वर। ओष्ठाकृति के आधार पर दो भागों में बांटे थे, वृत्तमुखी, अवृत्तमुखी। और नासिका के आधार पर दो भागों में बांटे थे, अनुनासिक, निरनुनासिक। अब आंतरिक प्रयत्न देखते हैं। आंतरिक प्रयत्न में स्वरतंत्रियों में कंपन के आधार पर और श्वास वायु की मात्रा के आधार पर। स्वरतंत्रियों में कंपन के आधार पर दो भाग होगा, अघोष और सघोष। अगर उसका उच्चारण करने में, उसका उच्चारण करने में कोई कंपन होता है तो उसे सघोष बोलेंगे, और कंपन नहीं होता है हवा में तो अघोष बोलेंगे। हाँ, मुख के अंदर जो हवा भरी है उसमें अगर कंपन होता है उसका उच्चारण करने में तो सघोष बोलेंगे। स्वरतंत्रियों में कंपन, इसी को बोलते हैं स्वरतंत्रियों में कंपन, या जहां से उच्चारण होता है तो कंपन होता है तो सघोष बोलेंगे, नहीं होता तो अघोष बोलेंगे। तो जब स्वरों का उच्चारण करते हैं तो स्वरों का उच्चारण करने में स्वरतंत्रियों में कंपन होता है, हवा में कंपन होता है, इसी बस इसीलिए सभी स्वर सघोष होते हैं, अघोष स्वर कोई नहीं होता है, सभी स्वर सघोष होते हैं। और श्वास वायु की मात्रा के आधार पर, क्योंकि ये निर्बाध होते हैं, ये निर्बाध होते हैं ना, तो जो है कि श्वास वायु की मात्रा के आधार पर इनका उच्चारण करने में कम हवा निकलती है, इसलिए सभी स्वर अल्प प्राण होते हैं, महाप्राण कोई नहीं होता है। अभी महाप्राण का कॉन्सेप्ट फिर व्यंजन में आएगा, अभी स्वर पढ़ रहे हैं।
तो इसलिए ये इस, इसमें हम बता दिए आंतरिक प्रयत्न। आंतरिक प्रयत्न में क्या होगा? सभी स्वर सघोष होते हैं। अभी सभी स्वर अल्प प्राण होते हैं, दोनों बातों को याद रखिएगा। दस स्वर होते हैं, री को इसमें जो है कि वर्गीकरण करते समय री को काउंट नहीं किया जाता है, वर्ग री का वर्गीकरण अधिकांशतः नहीं किया जाता है। तो इसलिए सभी स्वर सघोष होते हैं और सभी स्वर अल्प प्राण होते हैं। री को काउंट क्यों नहीं किया जाता है? री को क्यों नहीं काउंट किया जाता है? क्योंकि री जो है, री का उच्चारण जब हम करेंगे तो री का उच्चारण ऐसा ही करेंगे जैसे ये है। इसमें और इसमें इसका उच्चारण करने में कोई अंतर आपको समझ नहीं आएगा, दोनों का उच्चारण एक ही तरह से होगा। जब इसमें, जबकि ये स्वर है और ये इसमें व्यंजन भी है और स्वर भी है, दोनों है इसमें। यहाँ पर र व्यंजन है और छोटी की मात्रा ई की मात्रा स्वर है, तो इसलिए यहाँ स्वर भी है व्यंजन भी है और ये सिर्फ स्वर है और दोनों का उच्चारण एक ही जैसा हो रहा है, इसलिए वर्गीकरण करते समय री का वर्गीकरण सामान्यतः नहीं करते हैं। तो आंतरिक आंतरिक प्रयत्न के आधार पर क्या होगा? सभी स्वर सघोष होंगे और सभी स्वर अल्प प्राण होंगे, इस बात को ध्यान देंगे। दूसरा वर्गीकरण है इतिहास उत्पत्ति स्रोत के आधार पर, मतलब उसकी इतिहास क्या है, उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, उसका स्रोत क्या, उसका उत्पन्न होने का स्रोत क्या है, उसका उद्गम क्या है, कहाँ से उत्पन्न हुआ है। तो इस आधार पर ये दो भाग में बांट सकते हैं। इस आधार पर मूल स्वर और संधि स्वर। मूल स्वर में आ जाएगा अ छोटी छोटाऊ री, अ छोटी छोटाऊ री, छोटी छोटाऊ री। हमने बताया कि हमने बताया कि री का वर्गीकरण अभी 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 जस्ट हमने बताया कि री का वर्गीकरण नहीं किया जाता है और क्यों नहीं किया जाता है ये भी बताया। फिर अभी जस्ट हमने री का वर्गीकरण किया, क्यों किया? तो अभी हमने ये भी बताया कि सामान्यतः नहीं किया जाता है। सामान्यतः मतलब हमेशा नहीं किया जाएगा ऐसा नहीं है। यहाँ यहाँ ये जो वर्गीकरण है इतिहास उत्पत्ति के आधार पर, ये उसका उच्चारण से संबंधित नहीं है। वर्गीकरण क्यों नहीं किए थे री का? क्योंकि री का वर्गीकरण इस री का और इस री का वर्गीकरण एक ही जैसा उच्चारण हो रहा था, इसलिए वर्गीकरण नहीं किए थे। और ये वर्गीकरण उच्चारण के आधार पर नहीं है ना, इतिहास के आधार पर है। इसकी उत्पत्ति कहाँ से, उत्पत्ति के आधार पर है, इसलिए यहाँ री का वर्गीकरण कर लेंगे, कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि यहाँ उच्चारण से मतलब है नहीं। तो मूल स्वर क्या होते हैं? ऐसे स्वर, ऐसे स्वर जो ऐसे स्वर जिनका उनपत, जिनकी उत्पत्ति का कोई अलग स्रोत नहीं मिलता है, यानी कि मूल रूप में वैसे ही हैं, जिस प्रकार से अपने हैं वैसे मूल रूप में है, तो उन्हें मूल स्वर कहते हैं। यानी जैसे अ छोटी छोटाऊ री, यानी कि आसान भाषा में कहें तो इन्हें अन्य स्वरों में तोड़ा नहीं जा सकता है, इसीलिए इन्हें मूल स्वर बोलते हैं। यानी कि मूल रूप में ऐसे ही हैं, अ छोटी छोटा और री, ये ये जो है ये स्वर जो है मूल स्वर कहलाएंगे। संधि स्वर क्या कहलाते हैं? संधि स्वर, इनको दीर्घ स्वर भी कह सकते हैं, आगे आएगा दीर्घ स्वर भी कह देंगे आगे, दीर्घ स्वर। तो संधि स्वर अथवा दीर्घ स्वर क्या होता है? जिन्हें जो दो अथवा दो मूल स्वरों से मिलकर बने हैं, जो मूल स्वरों से मिलकर बने हैं, जो मूल स्वरों से मिलकर बने हैं उन्हें संधि स्वर कहते हैं। जैसे आ, बड़ा, जैसे आ, बड़ी, बड़ाऊ, ए, ऐ, ओ, औ। ये ये जो है कि ये सभी के सभी किसमें आ जाएंगे? ये सभी के सभी आ जाएंगे संधि स्वर में। संधि स्वर में क्यों? क्योंकि ये मूल स्वरों से मिलकर बने हैं, इसलिए इन्हें संधि स्वर कहते हैं। और मूल स्वर किन्हें कहते हैं? जो किसी से मिलकर नहीं बने हैं, मूल रूप में है, उन्हें मूल स्वर कहते हैं। यानी कि जिन्हें अन्य स्वरों में तोड़ा नहीं जा सकता उन्हें मूल स्वर बोलते हैं। इन्हें तोड़ा जा सकता है, कैसे तोड़ा जाएगा देखिए। अ कैसे बना है, आ कैसे बना है? अ और अ से आ, आ बना है। अ और अ, दो अ मिलकर आ बनाए हैं। बड़ी कैसे बना है? छोटी और छोटी, यानी कि दो छोटी मिलकर बड़ी बना है। तो छोटी छोटी कहाँ से आया? यहीं से आया है ना। तो दो <clears throat> बड़ाऊ कैसे बना है? छोटाऊ प्लस छोटाऊ मिलकर बड़ाऊ बना है। ए कैसे बना है? अ प्लस ई, अ प्लस ई मिलकर ए बना है। तो अ भी यहाँ से आया है, ई भी यहाँ से आया है। ए कैसे बना है? अ प्लस ए, अ प्लस ए मिलकर अय बना है। अ प्लस ए मिलकर अय बना है। ओ कैसे बना है? अ प्लस छोटाऊ, ये मिलकर ओ बना है, औ इसे बोलते हैं। औ कैसे बना है? अ प्लस ओ, ये मिलकर औ बना है। अ प्लस ओ से औ बना है। तो इस प्रकार से इन सबके निर्माण में कम से कम एक अथवा एक से अधिक जो है मूल स्वर सम्मिलित हैं। आप किसी में देख लीजिए, कम से कम दो नहीं तो एक तो होंगे ही, किसी में दोनों भी हैं, किसी में एक भी है। तो ये मूल स्वरों से मिलकर बना है संधि स्वर, इसीलिए इन्हें संधि स्वर बोलते हैं, क्योंकि इन्हें अन्य स्वरों में विभाजित किया जा सकता है, इन्हें तोड़ा जा सकता है, इसलिए संधि स्वर बोलते हैं। ये मूल रूप में ऐसे ही हैं, इन्हें तोड़ा नहीं जा सकता है, इसीलिए इन्हें मूल स्वर बोलते हैं। इतना समझ में आ गया। अब इन्हें जो इन्हें तोड़ा जा सकता है, इन दो भागों में पुनः बांट सकते हैं। एक बोलते हैं दीर्घ स्वर, एक को बोलते हैं संयुक्त स्वर। दीर्घ स्वर और संयुक्त स्वर। दीर्घ, देखिए यहाँ ध्यान बोले हैं दीर्घ, यहाँ दीर्घ ही है, ये ये दीर्घ है और ये दीर्घ ही है, अंतर है थोड़ा सा। जैसे पहाड़ और पहाड़ी, किसी चीज में ई की मात्रा लगा देते हैं ना तो उसका विस्तार थोड़ा सा छोटा हो जाता है। जैसे पहाड़ एक बहुत बड़ा पहाड़ होगा, आप देखे होंगे, और पहाड़ी क्या होगा, एक सीमित लिमिटेड एक छोटी सी पहाड़ी हो जाएगी। जैसे डोर, एक बहुत बड़ा मोटा रस्सा होगा जिसे डोर बोलते हैं, और डोरी बहुत पतली सी रस्सी होती है डोरी। इस प्रकार से किसी में ई की मात्रा लगा देते हैं तो उसका विस्तार सीमित हो जाता है। आगे और बताएंगे इसके बारे में। तो दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर को दो भागों में बांटेंगे, एक दीर्घ और एक संयुक्त स्वर। दीर्घ स्वर ऐसे हैं जो समान स्वरों से मिलकर बने हैं, दीर्घी जो समान स्वरों से मिलकर, और संयुक्त का मतलब कि जो असमान स्वरों से मिलकर बने हैं। तो समान स्वरों से मिलकर कौन बने हैं, आप यहीं पे देख लीजिए, समान स्वरों से मिलकर कौन बने हैं। यहाँ देखिए, आ, आ बना है ई अ प्लस अ से, छोटी बनी है, बड़ी बनी है, छोटी प्लस छोटी से, बड़ा ऊ बना है, छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ से। तो ये क्या है? ये चारों क्या है? ये समान स्वर है, ये दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर है। आ, इसमें दीर्घ स्वर में क्या आ जाएगा? आ, बड़ी, बड़ा ऊ, ये दीर्घ स्वर में आ जाएगा। बाकी ये जो बच रहे हैं ये कैसे बने हैं? ये जो बच रहे हैं, ये जो बच रहे हैं ये असमान स्वरों से मिलकर बने हैं ना। अ और छोटी ये दोनों समान तो है नहीं, अ और ए ये दोनों समान तो है नहीं, अ और उ, अ और उ ये समान तो है नहीं, अ और ओ ये भी दोनों समान नहीं है। तो ये असमान स्वरों से मिलकर बने हैं और इन्हें संयुक्त स्वर कहते हैं। संयुक्त स्वर में क्या क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा, आई आ जाएगा, ओ आ जाएगा और औ आ जाएगा। ये चार आ जाएंगे संयुक्त स्वर में। तो आपको ये ये वर्गीकरण समझ में आया होगा। उम्मीद करते हैं कि मूल स्वर जो मूल रूप में वैसे ही हैं, यानी कि उन्हें अलग विभाग से तोड़ा नहीं जा सकता, उन्हें तोड़ा नहीं जा सकता है, जैसे हैं वैसे ही हैं। इसमें चार आते हैं, और छोटी छोटा हूँ री। इनकी संख्या पूछा जा सकता है आपसे, पूछा जा सकता है क्या? पूछा जाता है। तो इनकी संख्या चार होती है। संधि स्वर अथवा दीर्घ स्वर जिसे कहते हैं, दीर्घ, इसे दीर्घ बोलते हैं और इसे दीर्घ ही बोलते हैं, ध्यान देंगे। तो संधि स्वर अथवा दीर्घ स्वर किसे बोलते हैं? जो अन्य स्वरों से मिलकर बने हैं। इनकी संख्या कितनी हो जाएगी? इनकी संख्या सात हो जाएगी, सात, तीन ये और चार ये, सात संख्या हो जाएगी इनकी। अब संधि स्वर को जो सात हैं उनको पुनः दो भागों में बांटेंगे। ऐसे स्वर जो समान स्वरों से मिलकर बने उन्हें दीर्घी स्वर बोलेंगे, ऐसे स्वर जो असमान स्वरों से मिलकर बने हैं उन्हें संयुक्त स्वर बोलेंगे। तो दीर्घ स्वर तीन होंगे, होंगे बड़ा बड़ी बड़ाऊ। और संयुक्त स्वर जो असमान स्वरों से मिलकर बने वो चार होंगे, ए आई ओ औ। इतना समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। उच्चारण कालमान या मात्रा के आधार पर, उच्चारण कालमान या मात्रा के आधार पर। उच्चारण कालमान, काल का मतलब समय, मान का मतलब उसका, उसका मान, कितना मान है, मतलब मात्रा। तो उच्चारण, उच्चारण करने में कितना समय लग रहा है उसी को बोलेंगे हम मात्रा। उच्चारण करने में कितना समय लग रहा है उसकी, उसी को हम मात्रा बोलेंगे। इस आधार पर हम भागेंगे, बांटेंगे, तीन भागों में बांटेंगे। वैसे ये जो प्लूत है ना, ये संस्कृत से आया है, तो मूलतः जो है दो ही भाग बांटते हैं। दो भाग कौन कौन से हैं? लघु स्वर या ह्रस्व स्वर या एक मात्रिक स्वर। लघु का मतलब जो छोटे स्वर, ह्रस्व का मतलब भी छोटा होता है, एक मात्रिक का मतलब कि जिनका उच्चारण करने में एक मात्रा के बराबर समय लगता है। दूसरा वर्गीकरण होगा गुरु स्वर, गुरु मतलब बड़ा और दीर्घ मतलब कि बड़ा, जो बड़े हैं, अथवा द्विमात्रिक यानी कि जिनका उच्चारण करने में दो मात्रा के बराबर समय लगता है। तो एक और चीज ध्यान देंगे यहां से, आपसे विलोम पूछा जाता है बार बार पूछा जाता है लघु का विलोम क्या होगा, तो ऑप्शन में गुरु भी होगा, दीर्घ भी होगा, द्विमात्रिक भी होगा, सब कुछ होगा। तो लघु का विलोम जो है, लघु का विलोम जो है गुरु होगा, ध्यान देंगे। ह्रस्व का विलोम क्या होगा, तो ह्रस्व का विलोम हो जो है दीर्घ होगा, इस बात को भी ध्यान देंगे। ह्रस्व का विलोम दीर्घ होगा और एक मात्रिक का तो एक मात्रिक का विलोम द्विमात्रिक तो नहीं होगा, इसी बात को भी ध्यान देंगे। एक मात्रिक का विलोम द्विमात्रिक नहीं होगा, बहुमात्रिक हो जाएगा। तो एक लघु स्वर, जो छोटे स्वर हैं, छोटा कौन होता है, जिन्हें अल, अलग से तोड़ा नहीं जा सकता, वो खुद ही सबसे छोटा है, तो उसको क्या, उसको क्या तोड़ेंगे? जो छोटा चीज एक है वो सबसे छोटा, उसको कैसे तोड़ेंगे? बड़ा चीजें तोड़ सकते हैं, सबसे छोटा तो क्या तोड़ेंगे उसको? तो इसलिए जिन्हें अल, अलग भागों में तोड़ा नहीं सकता, अभी हमने पढ़ा जिन्हें तोड़ा नहीं सकता उन्हें मूल स्वर बोलते हैं, और यहाँ जिन्हें तोड़ा नहीं सकता यानी कि सबसे छोटे हैं वो, इसलिए उसे लघु स्वर या ह्रस्व स्वर या एक मात्रिक स्वर बोलेंगे, क्योंकि उनका उच्चारण करने में एक मात्रा के बराबर समय लगता है। अ अ अ, छोटी, छोटाऊं और री, अ, छोटी, छोटाऊं और री, ये चार स्वर जो हैं इनकी संख्या भी पूछी जाती है आपसे। तो चार स्वर हैं जो लघु स्वर कहते हैं, क्योंकि ये छोटे हैं, इन्हें अन्य स्वर में तोड़ा नहीं जा सकता है। ये ह्रस्व है, ह्रस्व का मतलब भी छोटा है, एक मात्रिक है, क्योंकि किसी में नहीं तोड़ा जा सकता है, तो अकेले जब हैं तो मात्रा अकेले के बराबर लगेगी इसमें। गुरु स्वर, दीर्घ स्वर, द्विमात्रिक स्वर, इनको छोड़कर आगे वाले जितने भी हैं उन्हें दो भागों में तोड़ा जा सकता है। अभी हमने पिछले स्लाइड में तोड़कर दिखाया, तो दो भागों में तोड़ा जा सकता है और दो भागों में तोड़ा जा सकता है, इसलिए ये बड़े बड़े हैं, इसलिए इन्हें गुरु स्वर या दीर्घ स्वर बोलते हैं। और क्योंकि दो भागों में तोड़ा जा सकता, दो भागों में तोड़े हैं अभी, तो इसलिए द्विमात्रिक, दो, दो मात्रा के बराबर समय लगेगा, तो उसे द्विमात्रिक स्वर बोलेंगे। इसमें क्या क्या आ जाएगा, आ आ जाएगा, बड़ी आ जाएगा, बड़ाऊं, ए, ए, ओ, औ, ये सात आ जाएंगे इसमें। इनकी संख्या पूछी जाती है आपसे, तो इनकी संख्या कितनी होगी, सात होगी। समझ में आ गया होगा इतना। तो फिर प्लुत स्वर क्या हो गया, क्योंकि प्लुत प्लुत स्वर जो है संस्कृत से उठ के आया है, तो प्लुत स्वर इनका वर्गीकरण थोड़ा सा अलग है इसका। प्लुत स्वर किसे बोलेंगे, जैसे राम, इसमें क्या होगा, आप बहुत देर तक आ रहा है, जब किसी चीज को बहुत देर तक बोलेंगे, थोड़ी देर तक बोलेंगे, बिल्कुल थोड़ी देर तक, तो लघु में आ जाएगा। जैसे अ, ई, उ, री, ये लघु में आ जाएगा। थोड़ा ज्यादा देर तक बोलेंगे तो दीर्घ या द्विमात्रिक में आ जाएगा, जैसे आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये द्विमात्रिक में आ जाएगा। लेकिन किसी चीज को द्विमात्रिक से भी ज्यादा समय तक बोलेंगे, बहुत ज्यादा समय तक बोलेंगे, तो फिर प्लुत बन जाता है। जैसे आम, हे, <laughs> इस प्रकार से राम, यानी कि देर तक। जैसे ये प्लुत स्वरों की संख्या आपसे पूछी जाती है कितनी होती है, तो प्लुत स्वरों की संख्या आठ होती है। प्लुत स्वरों की संख्या आठ होती है। कैसे होती है? जैसे अ, अ को देर तक अगर बोलिए, खूब देर तक बोलिए, वैसे अ के हमने बताया अभी जस्ट बताया कि प्लुत स्वर इसका वर्गीकरण नहीं है, इसको अलग से ही देखें हैं। हमने वर्गीकरण में लिख जरूर दिया है, लेकिन इसको अलग से ही समझें, ठीक। इसका वर्गीकरण ये संस्कृत से उठ आया, हिंदी में इसका नामो निशान नहीं है, तो इसलिए हिंदी उच्चारण कालमान के आधार पर इसलिए हमने बताया दो भागों में बांट दिए, चार इसमें डाल दिए, सात इसमें डाल दिए, ग्यारह हो गया, ग्यारह ही स्वर होते हैं। इसको अलग से देखें। प्लुत स्वर क्या होता है? जिनका उच्चारण त्रिमात्रक इन्हें स्वर बोल सकते हैं, जिनका उच्चारण तीन मात्रा के बराबर अथवा इससे भी अधिक लगता है उन्हें प्लुत स्वर बोलते हैं। जैसे अ को ज्यादा देर तक बोलिए, अ, बहुत ज्यादा देर तक बोल पा रहे हैं तो अ ही बना रहा, बन रहा है, तो इसलिए अ जो है आ जाएगा इसमें। आ, अ को आ को ही बोल पा रहे हैं तो आ भी इसमें आ जाएगा। छोटी को बोलिए ई, छोटी तो इतना ही होता है, लेकिन देर तक बोलना है ई, तो जब छोटी को देर तक बोलेंगे तो बड़ी बन जाएगा। इसी प्रकार से ऊ जब देर तक बोलेंगे, यानी कि छोटाऊ को देर तक बोलेंगे तो बड़ाऊ बन जाएगा। तो इसलिए छोटाऊ छोटी नहीं आती, सीधी बड़ी आती है, और बड़ाऊ नहीं आता है, छोटाऊ नहीं आता है, सीधा बड़ाऊ आता है। छोटाऊ को बोलेंगे देर तक बोलेंगे बड़ाऊ बन जाता है। ए, ए देर तक बोलने पर ए ही रहता है, ऐ ऐ ऐ बोलने पर आ जाता है ओ, औ, आठ हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ हो गए। तो प्लुत स्वरों की संख्या आठ होती है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। प्लुत स्वरों की संख्या आठ होती है, अभी आ गए यहाँ पे भी आ, अ, आ, ई, ई, उ, बड़ी बढ़ाऊं, ए, आई, ओ, औ, कैसे होता है अभी हमने समझा चुका। उच्चारण स्थान के आधार पर क्या होते हैं, हमने बताया था उच्चारण प्रयत्न के आधार पर, उच्चारण स्थान के आधार पर वर्गीकरण कर रहे थे ना, ये वर्गीकरण का आधार था। उच्चारण प्रयत्न के आधार पर, फिर इतिहास उत्पत्ति के आधार पर, फिर उच्चारण कालमान के आधार पर, और फिर उच्चारण स्थान के आधार पर। तो अब देखते हैं वर्गीकरण जो है, अब हमारा नेक्स्ट वर्गीकरण है उच्चारण स्थान के आधार पर। और ध्यान देंगे हम लोग स्वरों का ही वर्गीकरण अभी कर रहे हैं, अभी हम लोग स्वरों का ही वर्गीकरण कर रहे हैं उच्चारण स्थान के आधार पर। ये होते हैं कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, दंत, ओष्ठ्य, कंठता, कंठतालव्य और कंठोष्ठ्य। <clears throat> ये एक आदमी बना दिया मैंने, <laughs> नहीं पता नहीं कैसा बन गया इसका, ऐसा नहीं होता है।
ये आदमी मैंने बना दिया। यहाँ पर होता है कंठ, ये कंठ होता है जहाँ से बोलते हैं ना हम लोग, वो कंठ होता है, बोलते हैं ना, कोई <laughs> बोल नहीं रहा होता किसी मैटर में और फिर बोलता है तो बोलता तुम्हारा कंठ खुल गया, हम बोलने लगे। तो यहाँ से कंठ होता है। कंठ के बाद ये मस्तिष्क है और मस्तिष्क, ये मस्तिष्क है, मस्तिष्क के नीचे वाला ये जो पार्ट होता है ये तालव्य हो, तालु होते हैं, तालु बोलते हैं, तो तालु बोलते हैं। उसके बाद मूर्धन्य, यहाँ पर दांत होता है और दांत जहाँ पर जमा होता है मसूड़ा बोलते हैं उसको, और मसूड़ा ही मूर्धन्य बोलते हैं उसको। उसके बाद दंत को जान, दांत को जानते हैं, उसके बाद दांत आता है, उसके बाद ओठ आता है, उसे भी जानते हैं। तो <clears throat> कंठ तालव्य मूर्धन्य दंत ओष्ठ, कंठ जो ध्वनि कंठ से बोली जाती है उसे कंठ्या बोलते हैं, यानी कि कंठ से, सॉरी कंठ से जो ध्वनि बोली जाती है उसे कंठ बोलेंगे। जो तालु से बोली जाती है उसे तालव्य बोलेंगे। जो मूर्धा से बोला जाता है, मूर्धा मतलब वही मसूड़ा, उसे मूर्धन्य बोलेंगे। उसके बाद जो दांत से बोला जाता है उसे दंत बोलेंगे। जो ओठ से बोला जाता है उसे ओठ बोलेंगे, ओष्ठ बोलेंगे। और कंठ तालव्य यानी कि कंठ और तालु, कंठ और तालु ये दोनों के मिलाकर कंठ तालव्य होगा। जहाँ जो ध्वनि कंठ से और तालु से दोनों जगह से बोली जाती है एक साथ उसे कंठ तालव्य बोलेंगे। और कंठोष्ठ यानी कि जो ध्वनि कंठ, कंठ से और ओष्ठ से, कहाँ गया ओष्ठ, ओष्ठ ये है, तो कंठ से और ओष्ठ से एक साथ मिलाकर बोली जाती है उसे कंठोष्ठ बोलते हैं। तो आप यहाँ ध्यान देंगे तो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले कंठ आएगा, उसके बाद मूर्धन्य आएगा, उसके बाद सॉरी तालव्य आएगा, कंठ के बाद तालव्य आएगा ये, उसके बाद मसूड़ा मूर्धन्य आएगा, उसके बाद मूर्धन्य से दांत आएगा, दांत, और उसके बाद बाहर जाएंगे तो ओठ आ जाएगा। तो अंदर से बाहर आएंगे तो कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, दंत और ओष्ठ, इस प्रकार से होगा। तो कंठ में आएगा अ और आ, अ आ, इसे बोलेंगे तो आपको महसूस होगा कंठ से बोल रहे हैं, तो अ आ कंठ में होगा। उसके बाद तालव्य में क्या आएगा, इसके बाद वाला यानी कि ई ई ई ई तालव्य में होगा। ई ई बोलेंगे तो आपको लगेगा, महसूस होगा कि हाँ ऊपर से बोल रहे हैं, तालव्य से बोल रहे हैं। मूर्धन्य री, जब री बोलेगा बोलेंगे तो आपको महसूस होगा कि हाँ मूर्धन्य से बोल रहे हैं। उसके बाद दंत में कोई भी स्वर नहीं आता है, कोई भी स्वर को दांत से नहीं बोलते हैं। ओष्ठ में, ओष्ठ में वो आता है गोलाकार वाला, उ उ, यानी कि ओठ गोलाकार हो रहा था ना, तो उ उ गोलाकार वाला ओठ में आता है, ओष्ठ में आता है, इसीलिए पूरा पूरा गोलाकार हो जाता है क्योंकि पूरी पूरी तरह से ओठ से ही बोला जाता है। उसके बाद कंठ तालव्य, जो कंठ, कंठ से और तालव्य से दोनों से मिलकर बोला जाता है ये। उसके बाद ए आई है, ए और आई है कंठ तालव्य। उसके बाद कंठोष्ठ, कंठ और ओष्ठ से मिलाकर ओ औ, ओ औ भी गोलाकार था ना, वृत्ताकार जब हम पढ़े थे तो वृत्ताकार इन दोनों इनको पढ़े थे, उ उ को भी वृत्ताकार पढ़े थे और ओ औ को भी वृत्ताकार पढ़े थे। तो उ उ जो है कि ये भी वृत्ताकार होता है, पूर्ण रूप से वृत्ताकार होता है, और ओ औ ये भी वृत्ताकार होता है लेकिन ये पूरा रूप से नहीं होता, आधा ही वृत्ताकार होता है। तो इसलिए ये क्योंकि ये पूर्ण रूप से क्यों वृत्ताकार होता है? क्योंकि ओठ से बोला जाता है, ओठ ही वृत्ताकार होता है ना, तो ओठ से ही बोला जाता है। और ये पूर्ण रूप से क्यों नहीं, आधा क्यों होता है? क्योंकि ओठ के साथ कंठ से भी बोला जाता है, कंठ तो वृत्ताकार होगा नहीं, तो इसलिए आधा वृत्ताकार होता है। तो आप बिल्कुल ध्यान देंगे, कंठ पहले, फिर तालव्य, फिर मूर्धन्य, फिर दंत, फिर ओष्ठ, इतना तो याद हो जाएगा। उसके बाद पहला वाला दूसरा वाला, यानी कि कंठ और तालु, तो कंठ तालव्य हो जाएगा। उसके बाद पहला वाला ही और अंत वाला, कंठ और ओष्ठ, तो कंठोष्ठ हो जाएगा। इतना लिख लेंगे। उसके बाद शुरू से लिखते चले जाएंगे, बस दंत को छोड़ देंगे, दांत से कोई नहीं बोला जाता, दंत को छोड़ देंगे। तो अ आ कंठ में आ जाएगा, ई ई तालव्य में आ जाएगा, री मूर्धन्य में आ जाएगा, दंत में कोई नहीं आएगा, उ उ ओष्ठ में आ जाएगा, ए ऐ कंठ तालव्य में आ जाएगा और ओ औ कंठोष्ठ में आ जाएगा। यहाँ थोड़ा सा री पहले आ जाता है, थोड़ा सा ध्यान देंगे, बाकी सब लिख लेंगे आराम से, आपको पता चल गया होगा। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, ये अभी स्वरों का वर्गीकरण कर रहे थे। नेक्स्ट है व्यंजनों का वर्गीकरण। हमने स्वरों का वर्गीकरण पढ़ लिया, कई आधार पर वर्गीकरण किए थे। अब व्यंजनों का वर्गीकरण देखते हैं। व्यंजनों का वर्गीकरण केवल दो आधारों पर देखेंगे, एक उच्चारण प्रयत्न के आधार पर और एक उच्चारण स्थान के आधार पर। उच्चारण प्रयत्न का मतलब अभी हमने बताया, उच्चारण का प्रयत्न किस प्रकार से कर पा रहे हैं, और उच्चारण स्थान का मतलब कि उच्चारण का स्थान कहाँ से कर पा रहे हैं, कंठ से, तालव्य से, मूर्धन्य से, दंत से, ओठ से, कहाँ से कर रहे हैं। तो पहला है उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण कर रहे हैं उच्चारण प्रयत्न के आधार पर। दो भागों में बांटे थे, बांटे हैं, आंतरिक प्रयत्न और आभ्यंतरिक प्रयत्न। स्वरों में जिस प्रकार से बांटे थे वहां यहाँ भी बांटेंगे। अब आ, अब आंतरिक प्रयत्न, अभ्यंतरिक प्रयत्न में जो है, अभ्यंतरिक प्रयत्न में हम बांटे, इसे बांटेंगे दो भागों में, एक वर्गीय और एक अवर्गीय। वर्गीय और अवर्गीय क्या होता है वर्गीय अभी बता रहे हैं, अभी बता रहे हैं। आंतरिक प्रयत्न में वहीं स्वरतंत्र में कंपन के आधार पर अघोष सघोष और श्वास वायु की मात्रा के आधार पर अल्प प्राण महाप्राण, वहीं पीछे वाला ही वैसे जैसा ही। नेक्स्ट देखते हैं <clears throat> अभ्यंतरिक प्रयत्न में, अभ्यंतरिक प्रयत्न वर्गीय और अवर्गीय। अभी हमने बताया कि दो भागों में बांटेंगे अभ्यंतरिक प्रयत्न में, वर्गीय अवर्गीय। वर्गीय का मतलब कि वर्गीय को स्पर्श व्यंजन भी बोलते हैं, एक होता है अवर्गीय मतलब अस्पर्श व्यंजन। तो वर्गीय को पुनः दो भागों में बांटेंगे, स्पर्शी व्यंजन, स्पर्श संघर्षी व्यंजन, नासिक के व्यंजन। अवर्गीय को पुनः दो भागों में बांटेंगे, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। अभ्यंतरिक पद में वर्गीय व्यंजन यानी कि जो एक वर्ग का निर्माण करते हैं, वर्ग का निर्माण कैसे करते हैं अभी हम बताएंगे। स्पर्श व्यंजन यानी कि उनको बोलने में, उनका उच्चारण करने में जिह्वा जो है तालु का स्पर्श करती है, इसलिए इन्हें स्पर्शी व्यंजन कहते हैं। अवर्गीय व्यंजन जो वर्ग का निर्माण नहीं करते हैं, अभी बताएंगे। इन्हें अस्पर्शी क्यों कहते हैं? क्योंकि स्पर्श सामान्यतः नहीं भी कहते हैं, केवल अवर्गीय, अस्पर्श कभी नहीं पूछा जाता है, स्पर्श और स्पर्शी पूछा जाता है, तो सिर्फ अवर्गीय याद करें इसे। वर्गीय व्यंजन अथवा स्पर्श व्यंजनों को पुनः तीन भागों में बांटेंगे। एक स्पर्शी व्यंजन, ये स्पर्श है और ये स्पर्शी है।
तो ध्यान देंगे, अभी हमने पीछे बताया था कि ई की मात्रा लगाते थे उसका विस्तार लिमिट हो जाता है, लिमिट कर जाता है। तो स्पर्शी व्यंजन है। उसके बाद है स्पर्शी व्यंजन क्या है, वहीं जो स्पर्श करते हैं, इसके बारे में अभी बताएंगे। उसके बाद स्पर्श संघर्षी, जो स्पर्श तो करते हैं लेकिन उनके लिए संघर्ष करना पड़ता है। और एक नासिक है जो नाक के नाक के द्वारा बोले जाते हैं। अवर्गीय व्यंजन में दो भाग होगा, एक अंतस्थ व्यंजन, एक उष्म व्यंजन। अंतस्थ यानी कि जो अंतर से ही बोले बोले जाते हैं, य र ल व, ये अंतस्थ हैं, इसमें कोई विशेष संघर्ष नहीं करना। ये तीन प्रकार के होते हैं अंतस्थ व्यंजन। उष्म व्यंजन ऐसे होते हैं जो उष्म का मतलब गर्मी होता है, या संघर्ष, यानी कि या संघर्ष जिनको संघर्ष करना पड़ता है और संघर्ष करने की वजह से ही जो गर्मी पैदा होती है, उष्मा पैदा होती है। जब जिह्वा जो है जो है तालु के पास उठकर चली जाती है, इस प्रकार से अगर तालु है तो यहाँ जिह्वा तालु के पास उठकर चली जाती है, लेकिन स्पर्श नहीं करती है, इतना ही पर रहती है। और कम स्थान पे यहाँ से जब वायु निकलती है यहाँ से तो संघर्ष करके निकलती है तो गर्म हो जाती है, इसलिए इसे उष्म व्यंजन या संघर्षी व्यंजन कहते हैं। अंतस्थ व्यंजन पुनः तीन प्रकार का होता है, एक होता है संघर्षहीन या अर्धस्वर, एक होता है प्रकंपित या लुंठित, और एक होता है पार्श्विक। देखते हैं इसी चीज को। ये आप देख सकते हैं लिखा हुआ है व्यंजन लिखा हुआ है पूरा तैंतीस व्यंजन लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं एक में पांच है, एक दो तीन चार पाँच, सब में पाँच पाँच है, लेकिन इनमें केवल चार ही चार है, तो इनको छोड़िए। ये है पाँच, इस तरह से जोड़ेंगे तो पाँच, इस तरह से भी क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, इस तरह से पाँच है। तो पाँच इधर से भी पाँच इधर से, तो जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों बराबर होती है उसे क्या बोलते हैं, वर्ग ही तो बोलते हैं। जिसकी लंबाई उतना हो जितना चौड़ाई हो उसे वर्ग बोलते हैं, तो इसलिए इन्हें बोलते हैं वर्गीय व्यंजन। ये सब के सब हैं वर्गीय व्यंजन, ये सब के सब वर्गीय व्यंजन हैं। उसके बाद ये जो बच गए इन्हें अवर्गीय व्यंजन बोलेंगे, क्योंकि वर्ग नहीं बना रहे हैं तो अवर्गीय व्यंजन हो गए, अवर्गीय व्यंजन। ये वर्गीय व्यंजन जो है, ये जो आपको दिख रहा है ये नीले कलर से लिखा हुआ, ये लास्ट का लास्ट वाला, सभी वर्ग का लास्ट वाला अक्षर जो है ये नाक से बोला जाता है। इसको बोलने में, उच्चारण करने में नाक का प्रयोग किया जाता है। इसे ङ, य, ये अ नहीं है, य है, ये इस प्रकार से य, अ, ञ, ड़, न, म, यानी कि नाक का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए इन्हें नासिक के व्यंजन बोलते हैं, नासिक के व्यंजन। बाकी ये जो है, ये चार जो है हरे रंग वाले चार, च, छ, ज और झ, इनको ये स्पर्श कर, इनको बोलने पर यहाँ तालु पर, तालु से ये जीवा स्पर्श तो करती है, लेकिन स्पर्श करने के साथ, स्पर्श करने के लिए संघर्ष करनी पड़ती है, क्योंकि उसी समय जब स्पर्श करती है उसी समय यहाँ से वायु निकलती है, तो इसलिए स्पर्श करने के लिए संघर्ष करना पड़ता है, इसलिए इन्हें स्पर्श संघर्षी व्यंजन बोलते हैं। तो ये पूरे को क्या बोलेंगे? ये पूरे को यानी कि वर्गीय व्यंजन बोलेंगे पूरे को, और वर्गीय व्यंजन को ही स्पर्श व्यंजन बोलते हैं। स्पर्श व्यंजन, उसमें से स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी हो जाएगी आपसे ये पूछा जाएगा, अथवा वर्गीय व्यंजन की संख्या कितनी हो जाएगी, तो हो जाएगा पच्चीस। पच्चीस। उसके बाद हो जाएगा ये नासिक के व्यंजन। नासिक के व्यंजन वर्गीय व्यंजन में ही आएगा, तो इसकी संख्या कितनी हो जाएगी, तो नासिक के व्यंजनों की संख्या हो जाएगी पाँच, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद ये हो जाएगा स्पर्श संघर्षी व्यंजन। ये स्पर्श संघर्षी व्यंजन, यहाँ देखिए स्पर्श संघर्षी व्यंजन यानी कि स्पर्श करती है लेकिन संघर्ष करना पड़ता है, अभी हमने बताया, तो इसलिए इसे बोलते हैं स्पर्श संघर्षी। स्पर्श संघर्षी, स्पर्श संघर्षी व्यंजन। स्पर्श संघर्षी व्यंजनों की संख्या कितनी होगी, तो केवल चार होगी। स्पर्श संख्या व्यंजनों की संख्या चार होगी, और बाकी के जो ये बचे, बाकी कितने बचे, बाकी के सोलह बचे, बाकी के सोलह बचे, तो सोलह को स्पर्शी व्यंजन बोलते हैं। हमने बताया स्पर्श व्यंजनों, स्पर्शी व्यंजन सोलह होंगे। स्पर्श व्यंजनों की संख्या से अगर आपसे पूछा जाए स्पर्श व्यंजनों की संख्या, तो ये पच्चीस हो जाएगी, लेकिन स्पर्शी व्यंजनों की संख्या पूछा जाए तो ये हो जाएगा सोलह। हमने बताया किसी शब्द में ई की मात्रा जोड़ दें तो उसका अर्थ लिमिट कर जाता है। जैसे पहाड़ से पहाड़ी, पहाड़ एक बहुत बड़ा होगा, पहाड़ी छोटी सी होगी, डोर एक बहुत बड़ी डोर होती है, डोरी छोटी सी होती है, इस प्रकार से। तो ये ध्यान देंगे, बुक इसमें जल्दी मिलता नहीं है, बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है, तो इस बात को ध्यान देंगे। उसके बाद ये हो जाएगा अवर्गीय व्यंजन। अवर्गीय व्यंजन है दो भागों में बांटेंगे, ये होगा एक, इन्हें बोलेंगे अंतस्थ, इन्हें बोलेंगे अंतस्थ, और ये जो होएगा इन्हें बोलेंगे उष्म, उष्म, या इसी को बोलेंगे संघर्षी। ध्यान देंगे यहाँ पर, या तो उष्म बोलेंगे या तो संघर्षी, दोनों में से कोई एक ही नाम है। और यहाँ पर संघर्ष स्पर्शी नाम है, दोनों का अलग अलग बात है, दोनों ध्यान देंगे। तो ये बोलेंगे इस पर, इसे उसमें या संघर्षी व्यंजन बोलेंगे, क्योंकि ये श, श, स, ह जब इसे बोल रहे हैं तो तालु के पास जीवा इतना नजदीक चली जा रही है कि यहाँ से थोड़ा सा जगह बच रहा है, उसी में से हवा निकल रही है, तो संघर्ष करना पड़ रहा है, इसलिए उष्मा पैदा हो रही है, तो इसलिए इसे उष्म व्यंजन बोलेंगे अथवा संघर्षी व्यंजन बोलेंगे। इसे इसे क्या बोलेंगे, अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन में ही अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी होगी, चार हो जाएगी, और उष्म व्यंजनों की संख्या अथवा संघर्षी व्यंजनों की संख्या भी चार होगी। अंतस्थ व्यंजन में क्या क्या आता है, य, र, ल और व। तो इनमें से य और व को, इनमें से य और व को संघर्षहीन बोलते हैं, संघर्षहीन।
संघर्षहीन क्यों? क्योंकि इनको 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 इनका उच्चारण करने पर बहुत कम ही संघर्ष करना पड़ रहा है, इसलिए संघर्षहीन बोलते हैं। और इतना कम संघर्ष करना पड़ रहा है क्योंकि स्वरों को उच्चारण करने में संघर्ष कम करना पड़ता था और इनको भी उच्चारण करने में कम संघर्ष, इसलिए इन्हें अर्धस्वर भी बोलते हैं। तो इसलिए संघर्षहीन अथवा अर्धस्वर, य और व हो जाएगा इसमें, य और व। प्रकंपित या लुंठित हो जाएगा दूसरा, र को प्रकंपित या लुंठित बोलेंगे, र प्रकंपित या लुंठित, यानी कि र को जब बोल रहे हैं, ये ये र है, य और वह हो गया, र है और ल बचा है, तो र जो है, र को जब बोल रहे हैं तो जी जो है कि जिह्वा में वाइब्रेशन हो रहा है, प्रकंप हो रहा है, अथवा जिह्वा एकदम लुढ़क जा रही है, जो है कि मुड़ जा रही है इस, इस प्रकार से र बोलने में। इसी प्रकार इसलिए र को प्रकंपित अथवा लुंठित बोलते हैं, र को प्रकंपित अथवा लुंठित बोलते हैं। और ल जो बचा उसे पार्श्विक बोलते हैं, ल। नेक्स्ट है, ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन हमने बताया छह तरह के स्वर को संयुक्त व्यंजन बोलते हैं। इसको मैंने तोड़ कर ही बताया कौन कैसे क्या बने हैं, इसको मैंने पीछे अभी इसी वीडियो में पिछले एपिसोड में बताया, तो दोबारा जरूरत कह नहीं इसको रिपीट करने की। उत्क्षिप्त व्यंजन ताड़ाजात व्यंजन क्या होता है? ड और ड़। देखिए एक होता है ड और एक होता है ढ, वो अलग चीज़ है, वो व्यंजन है, सामान्य व्यंजन है। लेकिन ड के नीचे बिंदी लगा दें तो ड़ बन, ड़ बन जाता है, और ढ के नीचे बिंदी ढ बन जाता है। जैसे सड़क, सड़क, सड़क में ये वाला है सड़क। लुढ़कना, लुढ़कना, लुढ़कना में ये वाला है। इस प्रकार से इन्हें जो है, इन दोनों को द्विगुण व्यंजन बोलते हैं, क्योंकि इनके पास दो गुण होता है। एक इन्हें उत्क्षिप्त व्यंजन अथवा ताड़नजात व्यंजन बोलते हैं। ताड़नजात व्यंजन क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये जब इनका उच्चारण करते हैं तो ऐसा जिह्वा झटका खाती है कि लगता हुआ कि इसको मुंह से बाहर फेंक रही है, इस प्रकार से, इसीलिए इसे ताड़नजात अथवा उत्क्षिप्त व्यंजन भी बोलते हैं। स्पर्श व्यंजनों की संख्या 25, जबकि स्पर्शी व्यंजनों की संख्या 16, हमने बता दिया इस बात को। नेक्स्ट देखते हैं बाह्य प्रयत्न के आधार पर हमने व्यंजनों का वर्गीकरण किया था, दो प्रयत्न, दो आधार ना, एक आंतरिक प्रयत्न के आधार पर, एक अभ्यांतरिक प्रयत्न के आधार, एक बाह्य प्रयत्न के आधार पर, या बाह्य प्रयत्न नहीं होगा, सॉरी, आंतरिक प्रयत्न के आधार पर, आंतरिक प्रयत्न, एक अभ्यांतरिक प्रयत्न है, एक आंतरिक प्रयत्न है। तो आंतरिक प्रयत्न में दो है, श्वास वायु की मात्रा के आधार पर अल्प प्राण महाप्राण, और स्वरतंत्र में कंपन के आधार पर अघोष और सघोष। अघोष क्या होता है? स्वरतंत्र में कंपन के आधार पर होता है, यानी कि जिनका उच्चारण करने पर स्वरतंत्र में कंपन नहीं होता है तो उन्हें अघोष बोलते हैं, और जिनका उच्चारण करने पर स्वरतंत्र में कंपन होता है तो उन्हें सघोष बोलते हैं। जैसे ये देखें, क, च, ट, त, प, इन्हें इनका उच्चारण कर रहे हैं तो स्वर में किसी प्रकार का कंपन नहीं हो रहा है। इसी प्रकार से दूसरे का उच्चारण करें, ख, छ, ठ, थ, फ, तो भी कंपन नहीं हो रहा है, लेकिन उच्चारण करें ग का तो कंपन हो रहा है। आप इसको ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा, इसे शब्दों में व्यक्त करना थोड़ा सा कठिन काम है। तो इसलिए अघोष क्या है, सीधा सीधा याद कर लें कि एक दो अघोष होता है। एक दो का मतलब कि पहला और दूसरा, वर्ग का पहला और दूसरा, पहला और दूसरा, हर वर्ग का पहला और दूसरा, यानी कि क च ट त प और ख छ ठ थ फ, ये अघोष में आएंगे। और तीनों सौ, तीनों सौ का मतलब कि बड़ा स, ये स और वो स, ये मूर्धन्य से बोलते हैं, मूर्धन्य से, इसे तालव्य सकार बोलते हैं। सकार का मतलब किसी चीज को बोलते हैं ना, जैसे हम पढ़ते पहले पढ़ते ख से खरगोश, तो ऐसे नहीं, ख से अब खगा खकार बोलेंगे इस प्रकार से। किसी को बोलने के बाद उसको कार लगा देते हैं उसमें, जैसे दकार, डकार, झकार, इस प्रकार से। तो इसे सकार सकार सकार, इस प्रकार। ये तालु से बोला जाता है, तालव्य सकार बोलते हैं, इसे मूर्धन्य सकार, इसे दंत सकार बोलते हैं। तो तीनों सकार यानी कि तीनों स जो है इसी में आएंगे, यानी कि अघोष स्वर में। तो अघोष क्या होता है, एक दो और तीनों सौ अघोष होता है, इतना याद कर लें, बाकी जो बचेगा सघोष हो जाएगा। एक दो तीनों सौ अघोष होता है, एक दो तीनों सौ अघोष होता है, एक दो तीनों सौ अघोष होता है। एक दो के बाद तीन आ रहा है, तो तीन का मतलब ये तीन नहीं है, तीन का मतलब तीनों सौ है। तो एक दो और तीनों सौ, एक ये, दो ये और तीनों सौ ये, तो एक दो और तीनों सौ अघोष होता है, बाकी जो बचे सघोष होता है। एक दो और तीनों सौ अघोष होता है तो अघोष व्यंजनों की संख्या आपसे पूछा जाएगा, अघोष व्यंजनों की संख्या कितना होती है। तो एक दो, एक वर्ग में पाँच पाँच लेटर होते हैं ना, पाँच पाँच अक्षर होते हैं, तो इसमें पाँच पहले में, दूसरे में पाँच और तीनों सौ, तो तीन यहाँ से, तो पाँच पाँच दस तीन तेरह, तो इनकी संख्या तेरह हो जाएगी। तो इनकी संख्या तेरह होती है। तो एक दो और तीनों सौ अघोष हो गया तो सघोष कौन बचा, बाकी जितने भी बचे सघोष बचे, यानी कि तीन चार पाँच सघोष बचा, य र ल व और ह ये सघोष बचा। तो सघोष क्या बचे हैं, तीन चार पाँच और य र ल व ह, ये सघोष बचे। इनकी संख्या भी पूछी जाएगी आपसे, तो पाँच इसमें, पाँच इसमें, पाँच इसमें, पंद्रह और ये पाँच बीस, तो इनकी संख्या होगी बीस। अब श्वास वायु की मात्रा के आधार पर दो होते हैं, अल्प प्राण और महाप्राण। कितने उसको उच्चारण करने पर कितने मात्रा में हवा निकल रही है, अब आपकी कहीं से निकल रही है तो उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, तो लेकिन मुंह से कितनी मात्रा में हवा निकल रही है, तो अल्प प्राण और महाप्राण दो प्रकार के होते हैं। थोड़ी सी निकलती है तो अल्प प्राण और ज़्यादा निकलती है तो महाप्राण। इसको भी याद कर लेंगे। जिस प्रकार से यहाँ एक दो था, एक दो था और तीनों सा था, उसी प्रकार से यहाँ होता है एक तीन पाँच अंतस्थ, एक तीन पाँच अंतस्थ, एक तीन पाँच अंतस्थ अल्पप्राण होता है, तो एक तीन पाँच अंतस्थ, एक तीन पाँच अंतस्थ अल्पप्राण होता है। एक तीन पाँच का मतलब क्या हुआ, एक तीन पाँच का मतलब हुआ एक तीन पाँच मतलब एक दो तीन चार पाँच यही होता है। तो एक ये है, तीन ये है और पाँच ये है, एक तीन पाँच। और अंतस्थ कौन है? पहला वाला अंतस्थ है, एक तीन पाँच और अंतस्थ, ये अल्प प्राण होता है। तो एक तीन पाँच अंतस्थ, इनकी संख्या पूछी जा सकती, पूछी जाएगी आपसे। तो इनमें पाँच, इनमें पाँच, इनमें सबसे सब में पाँच पाँच ही होते हैं ना, तो पाँच और अंतस्थ में चार होता है, पाँच ते पंद्रह चार उन्नीस, इनकी संख्या उन्नीस होगी। संख्या पूछी जाएगी आपको। महाप्राण, बाकी जो बचा महाप्राण होगा। एक तीन पाँच को छोड़ दीजिए यहाँ से, तो बचा क्या? दो, दो ये, दो और चार, और यहाँ अंतस्थ को छोड़ दीजिए तो यहाँ का बचा उष्म बचा, तो दो चार और उष्म, ये महाप्राण होता है। इनकी संख्या कितनी होगी? चौदह हो जाएगी, पाँच यहाँ से, पाँच यहाँ से, और इसमें उसमें चार होते हैं, दस, पाँच पाँच दस चार चौदह, इनकी संख्या चौदह हो जाएगी। तो आपको संख्या भी याद करनी है। इतना आपको समझ में आ गया है तो होगा। अब देखते हैं इनकी उच्चारण स्थान के आधार पर, ये वर्गीकरण होगा उच्चारण स्थान के आधार पर। स्थान यानी कहाँ से उच्चा उसे उसका उच्चारण कर रहे हैं। हमने बताया पहले कंठ आएगा, फिर तालव्य आएगा, फिर मूर्धन्य, फिर दंत, फिर ओष्ठ। तो बस ऐसे ही रख दीजिए, कुछ नहीं करना है। पहले क वर्ग आता है, क वर्ग पूरा, पूरा क वर्ग का मतलब क्या हुआ? पूरा क वर्ग का मतलब जानते हैं, क वर्ग का मतलब हुआ क ख ग घ अंग, क वर्ग का मतलब हुआ क ख ग घ अंग। तो पूरा को रख दीजिए कंठ में। उसके बाद तालव्य में पूरा को इसको रख दीजिए, च छ ज झ इ, इसे च वर्ग बोलेंगे पूरे को। उसके बाद मूर्धन्य में रख दीजिए ट ठ ड ढ अ, इसे मूर्धन्य बोलेंगे। उसी प्रकार दंत में रख दीजिए त थ द ध न, इसे दंत बोलेंगे। ओष्ठ में रख दीजिए प फ ब भ म, इसे प वर्ग बोलेंगे। तो इस यही बोला जा रहा है यहाँ पर ये कि कंठ में क्या आएगा? क वर्ग आएगा, तालव्य में च वर्ग, मूर्धन्य में ट वर्ग, दंत में त वर्ग और ओष्ठ में प वर्ग, ये वर्ग आएंगे। उसके बाद अंतस्थ का या र ल व का, तो पहला वाला छोड़ दीजिए, कंठ वाला बात छोड़ दीजिए, कंठ वाला, कंठ, कंठ वाला जो है छोड़कर बाकी से सीरियल से रख दीजिए, य र ल व रख दीजिए, बस हो गया। यानी कि यह कहाँ से बोला जाएगा? तालव्य से। र कहाँ से बोला जाएगा? मूर्धन्य से, ल दंत से और वह ओष्ठ से। उसके बाद, उसके बाद स स स ह उसमें वाला, तो पहला वाला इसमें भी छोड़ दीजिए, पहला वाला अभी फिलहाल इसमें भी छोड़ दीजिए, ये पहला वाला को कंठ वाला को इसमें भी छोड़ दीजिए। उसके बाद शुरू से लिखते जाइए, श श श और उसके बाद ह, इधर गया, श श श और उसके बाद ह, ह यहाँ आना चाहिए, लेकिन ह को यहाँ बदल दीजिए, बस इतना ध्यान रखिए, ह को बदल दीजिए और ह को यहाँ रख दीजिए।
तो ह क्या आ जा, कहाँ आ जाएगा? कंठ में आ जाएगा। एक और ध्यान देंगे, ये तो ठीक है, पहले वाले छोड़ दिए, इसमें कंठ वाला, इसमें भी कंठ वाला छोड़ दिए। hindi के लिए यही करिए, कंठ वाला छोड़ दीजिए। ह जो है कंठ में आता है, सर संस्कृत कहता है कि कंठ में आता है, लेकिन hindi कहता है कि ह का उच्चारण स्थान अलग होता है, कंठ में नहीं आता है, तो इसलिए आप इसको छोड़ भी सकते हैं। दोनों में छोड़ दीजिए कंठ वाले को, और दोनों को यहाँ से शुरू कर दीजिए, य र ल व, यहाँ से शुरू कर दीजिए इसको स स स ह, और इसको ह को बस यहाँ छोड़ दीजिए, यहाँ भी मत लिखिए, तो ह को अलग लिखिए। ह क्या होता है? ह स्वर यंत्र अथवा अलीजिह्वा से बोला जाता है। स्वर यंत्र वॉइस बॉक्स जिसे बोलते हैं, वो इसके कंठ के और नीचे होता है, तो स्वर यंत्र अथवा उसी को बोलते हैं अलीजिह्वा, तो स्वर यंत्र अथवा अलीजिह्वा से बोला जाता है। हाँ, एक तो एक बात और ध्यान देंगे, अगर ह को आपको पूछा जाता है, उच्चारण स्थान पूछा जाएगा, ह का क्या उच्चारण स्थान है, तो आपको बताना है कंठ, सॉरी स्वर यंत्र अथवा अलीजिह्वा। लेकिन ये अगर ऑप्शन में ना हो तो आप कंठ बता सकते हैं, यहाँ जाएगा ना इसके बाद ये, तो इसके बाद यहाँ जाएगा तो आप कंठ बता सकते हैं ह को। लेकिन अगर दोनों आएगा ऑप्शन में, कंठ भी आए और स्वरयंत्र भी आए, तो आप स्वरयंत्र अलीजिह्वा ही बताएंगे, क्योंकि hindi में इसे स्वरयंत्र अलीजिह्वा ही स्थान दिया गया है। बाकी संस्कृत कहता है कठिन कंठ से बोला जाता है, तो हम लोग संस्कृत ही नहीं पढ़ रहे हैं। गृहीत ध्वनियाँ या विदेशी ध्वनियाँ, आ, क, ख, ग, ज और फ, यहाँ पर नुक्ता लगेगा सब में। ये सब विदेशी ध्वनियाँ है। विदेशी ध्वनियाँ या आगत ध्वनियाँ, विदेशी ध्वनियाँ या गृहीत ध्वनियाँ। गृह मतलब ग्रहण करी हुई, ग्रहण कहाँ से करेंगे? विदेशों से। आगत मतलब विदेशों से आई हुई, और विदेशी का मतलब विदेशी हुआ। तो इन्हें गृहीत ध्वनि, आगत ध्वनियाँ अथवा विदेशी ध्वनियाँ बोलते हैं। ये पांच होती है इनकी संख्या, इनकी संख्या पांच होती है, और ये स्वरों की संख्या एक होती है। आ जो है विदेशी स्वर कहलाता है, आ ये विदेशी स्वर कहलाता है, और ये विदेशी व्यंजन कहलाते हैं। ये अरबी फारसी भाषा के शब्द हैं, इनके नीचे नुक्ता लगा रहता है, क ख ग ज और फ, इनके नीचे अगर नुक्ता लग गया, इस प्रकार से बिंदी लग गई, तो उसे बोलेंगे विदेशी व्यंजन। वर्ण विश्लेषण, वर्ण विश्लेषण में क्या करना है? कुछ नहीं करना है। वर्ण विश्लेषण में आपसे पूछा जाता है कि जैसे इंग्लिश शब्दकोश को डिक्शनरी के अनुसार रखा जाता है, उसी प्रकार से hindi में भी डिक्शनरी के अनुसार रखा जाता है। तो hindi में डिक्शनरी के अनुसार रखने के लिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, किन किन क्रम में रखा जाता है, इसके लिए आप, इसके बारे में आपसे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, सबसे पहले वर्ण विश्लेषण आपको आना चाहिए, तभी आप उसे रख पाएंगे। तो वर्ण विश्लेषण में जैसे ये है कि सबको तोड़ दीजिए आप। वर्ण विश्लेषण में जैसे प्रेम, प प्लस र प्लस ए और प्लस म और म में जुड़ा है अ, ये होगा इसका वर्ण विश्लेषण होगा।
आइए में आ हो जाएगा, आ हो जाएगा प्लस ई हो जाएगा और प्लस ए हो जाएगा। आतंक में हो जाएगा आ, आ खुद ही व्यंजन है तो इसे नहीं तोड़ेंगे, त प्लस अंग प्लस क। इस प्रकार से पंचांग प प्लस पंचांग में क्या आएगा, इसके अंग, इसके अनुसार के लिए क्या करते हैं, अगला का ले देखते हैं और इसी का पंचमाक्षर ले लेते हैं। तो च का पंचमाक्षर क्या, क्या लेंगे, च छ ज झ य, तो य लेंगे यहाँ पर, प्लस च प्लस आ प्लस ग का अगर पंचमाक्षर क्या होगा, अंग, अंग लेंगे और प्लस ग। इसी प्रकार से संलग्न होगा तो स ल का पंचमाक्षर तो होता नहीं है क्योंकि ल तो अवर्गीय व्यंजन है, तो इसके लिए म तो ले लेंगे, जहां पंचमाक्षर नहीं मिलेगा वहां पर म ले लेंगे अनुस्वार के लिए, तो म हो जाएगा प्लस, सॉरी एक मिनट, पहले इसमें व्यंजन नहीं तो जोड़े, स्वर नहीं जोड़े तो स्वर तो जोड़ देंगे, स में अ लगा है, प्लस म प्लस ल प्लस अ प्लस ग, और ग में अ नहीं लगा इसलिए ग आधा है, प्लस न और प्लस अ। इस प्रकार से वर्ण विश्लेषण कर लेंगे। द्वंद्व में द्वंद्व सर, द्वंद्व ऐसे लिखा जाता है, द्वंद्व, ये हो जाएगा द प्लस व प्लस अ प्लस न प्लस द प्लस व प्लस अ। आपको लग रहा होगा जैसे प्रेम में ही देख लीजिए, तो प्रेम में आपको लग रहा है कि र आधा है प पूरा है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, जो नीचे होता है वो पूरा होता है, तो पहले और या अथवा जो पहले बोला जाता है वो पूरा, वो आधा होता है, जो बाद में बोला जाता है वो पूरा होता है। प्रेम बोलेंगे तो पहले प पूरा बोला जा रहा है तो प आधा होगा और प आधा होगा, उसके बाद र पूरा होगा। इसमें हलंत हसलंत है, आप समझ लेंगे, हर जगह हलंत है। जिन स्वरों के ऊपर चंद्रबिंदी अनुसार लगा दिया जाता है उन्हें अनुनासिक स्वर कहा जाता है। इन्हें विकसित स्वर भी कहते हैं, हमने पहले बता चुका इस बात को। संयुक्ताक्षर में सामान्यतः पहला अल्प प्राण और दूसरा महाप्राण होता है। संयुक्ताक्षर क्या होता है, जैसे क्लास, अगर क्लास लिखें तो हम देख रहे हैं कि क और ल दोनों जुड़ रहे हैं। एक संयुक्ताक्षर हमने बताया था संयुक्ताक्षरों की संख्या चार होती है, छत्र ज्ञ स्र। अगर आपसे क्वेश्चन कभी पूछा जाए संयुक्ताक्षरों की संख्या कितनी होती है तो चार ही बताएंगे, कोई शंका नहीं है। लेकिन इसे भी संयुक्ताक्षर ही बोला जाता है, यानी कि एक आधा आधा व्यंजन हो, उसके बाद कोई पूरा व्यंजन हो, तो उन दोनों मिलकर डेढ़ हो जाए तो डेढ़ को संयुक्ताक्षर बोलते हैं, तो ये संयुक्ताक्षर होता है।
इसमें सामान्यतः सामान्य परिस्थिति क्या है कि पहला अल्प प्राण होता है, एक तीन पाँच को अल्प प्राण का बोलते हैं, एक तीन पाँच और अंतस्थ को अल्प प्राण बोलते हैं, अभी हमने बताया। और दूसरा महाप्राण होता है तो एक तीन पाँच अंतस्थ को छोड़कर यानी कि दो चार और उसमें को महाप्राण बोलते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि पहला महाप्राण अल्प प्राण होगा, दूसरा महाप्राण होता है। ये सामान्य स्थिति हमेशा ये जरूरी नहीं है कि होगा, लेकिन अधिकांशतः यही होता है, इसी प्रकार से होता है। इसी प्रकार से होता है चंद्रबिंदु आ अर्ध चंद्रबिंदु आ से बनने वाला शब्द विदेशी होता है। हमने बताया कि आ क्या होता है, विदेशी स्वर। अभी हमने पीछे बताया विदेशी व्यंजन और विदेशी स्वर के बारे में। तो जब विदेशी स्वर से कोई कोई शब्द बनेगा तो विदेशी शब्द ही कहलाएगा, सीधी सी बात है। ये वृत्तमुखी प्रकार के होते हैं। ताड़नजात या द्विगुण विकसित व्यंजनों को स्वर रहित नहीं किया सकता है। दो हैं ये ड और एक है ड। इन्हें स्वर रहित नहीं किया सकता कि नीचे बिंदी लगी है, हलंत नीचे ही लगाते हैं, ऐसे हलंत लगाते हैं तो हलंत यहाँ नीचे बिंदी लगी तो यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं, इसलिए इन्हें स्वर रहित नहीं किया सकता है। और क्योंकि स्वर रहित नहीं कह सकता है तो किसी शब्द के प्रारंभ में नहीं आ सकते हैं, लास्ट बीच में आ सकते हैं अथवा लास्ट में आ सकते हैं, लेकिन किसी शब्द के प्रारंभ में नहीं आ सकते हैं। वर्ण का दूसरा और चौथा वर्ण कभी भी द्वित्व नहीं होता है। जिस प्रकार से संयुक्ताक्षर संयुक्ताक्षर होता है, इसको बताया हमने ना, संयुक्ताक्षर होता, संयुक्ताक्षर है, तो उसी प्रकार से जिस प्रकार से संयुक्ताक्षर होता है उसी प्रकार से होता है द्वित्व। द्वित्व का मतलब दो एक साथ आते हैं, जैसे लल्ला लल्ला, या ऐसे बोले नल्ला नल्ला। तो इसमें क्या है, ल और ल दोनों एक साथ आए हैं, यहाँ भी ल और ल दो एक साथ आए हैं, दोनों ल है तो इसलिए इन्हें द्वितीय बोलेंगे। यहाँ पर एक क था एक ल था, दोनों अलग अलग थे इसलिए संयुक्ताक्षर बोले थे। यहाँ पर एक ल है, दोनों ल है, दोनों एक ही है तो इसलिए द्वितीय बोलेंगे। नेक्स्ट है मूल वर्ण साधारण वर्ण। हमने बताया ग्यारह स्वर होते हैं, तैंतीस व्यंजन होते हैं, तो ग्यारह और तैंतीस कितना होगा, चौवालीस। इन्हीं को मूल वर्ण बोलते हैं, ये साधारण वर्ण बोलते हैं। hindi में कुल वर्ण कितने होते हैं? hindi में ग्यारह व्यंजन होते हैं, ग्यारह स्वर होते हैं, तैंतीस व्यंजन होते हैं, यानी कि चौवालीस होते हैं मूल वर्ण। उसके बाद दो अयोगवाह होता है, चार संयुक्ताक्षर होता है और दो ताड़नजात होता है। तो ये सब मिलाकर कितने हो गए, बावन हो गए। तो कुल वर्णों की संख्या कितनी हो गई, बावन। चौवालीस यहाँ से और दो अयोगवाह, चार संयुक्ताक्षर और दो ताड़नजात। मानक वर्णों की संख्या कितनी हो गई, ये बावन यहाँ से हो गया और चार और हो गए छप्पन। चार क्यों, एक विदेशी स्वर और तीन विदेशी व्यंजन। एक हमने बताया था ना, आ आ क ख ग ज और फ, बिंदी लगा देंगे नुक्ता, तो इन्हें विदेशी स्वर और विदेशी व्यंजन बोलते हैं, इन्हें विदेशी स्वर बोलते हैं एक को, तो एक विदेशी स्वर और तीन विदेशी व्यंजन बोल रहे हैं, हमने पांच विदेशी व्यंजन लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि एनसीईआरटी ने क और ग को मान्यता नहीं दी है। एनसीईआरटी ने क और ग को मान्यता नहीं दी, तो ख, ज और फ को ही सिर्फ विदेशी व्यंजन मानती है, क ग को मान्यता उसने नहीं दिया है, इसलिए तीन लिखा गया है, तो तीन विदेशी व्यंजन। तो कितने हो गए? बावन चार छप्पन हो गए। तो मानक वर्णों की संख्या कितनी हो गई? छप्पन। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस किसकी मान्यता एनसीईआरटी के द्वारा नहीं दी गई है, तो क और ग की। व्यंजनों को स्वर रहित करना, व्यंजनों को स्वर रहित कैसे करेंगे? व्यंजन जो खड़ी पाई से पहले पूर्ण हो जाते हैं, ऐसे कुल बाईस व्यंजन हैं जो खड़ी पाई से पहले पूर्ण हो जाते हैं, जैसे ख, ग, ज, ये सब खड़ी पाई से पहले। ये खड़ी पाई क्या होता है? इसे बोलते हैं पड़ी पाई और इसे बोलते हैं खड़ी पाई। तो ये खड़ी पाई से पहले पूर्ण हो जा रहे हैं, तो इसे ऐसे व्यंजनों की संख्या कुल कितनी है? बाईस है। इन्हें पुनर्रहित करने के लिए खड़ी पाई को ही हटा देते हैं। जैसे ख को आधा करना है तो ख ऐसे लिखेंगे, ग को आधा करना है तो ग ऐसे लिखेंगे, ज को आधा करना है तो ज ऐसे लिखेंगे, सॉरी ज ऐसे लिखेंगे। जैसे उज्ज्वल तो उज्ज्वल, ये दोनों आधा है ना, तो दोनों आधा ज है, तो इस प्रकार से आधा करना होगा तो खड़ी पाई को हटा देंगे। जो व्यंजन खड़ी पाई के बाद पूर्ण होता है, इसे केवल दो हैं, एक क है और एक फ है, केवल दो ही है जो खड़ी पाई के बाद लांग कर चले जाते हैं, पूर्ण होते हैं। इन्हें क्या करता है, खड़ी पाई के बाद जितना गया है उतने में से आधे को हटा देते हैं, आधे उतने में से आधे को, यानी कि क को अगर आधा करना है तो क इतना कर देंगे, आधा को हटा देंगे। फ को आधा करना है तो फ खड़ी पाई के बाद जितना गया है आधा को हटा देंगे, आधा रख दें, रख लेंगे। तो इसे ही आधा बोलते हैं, आधा करने का ये नियम है। गोल वर्णों यानी कि जिनको लिखने के लिए इसे गोल पेन घुमाना पड़ता है इस प्रकार से गोल रूप में, तो इसे गोल वर्णों कहते हैं। इसकी संख्या कुल आठ होती है। जैसे ड इस प्रकार से घुमाना पड़ रहा है, अंग है, ठ घुमाना पड़ रहा है, ट घुमाना पड़ रहा है, ठ घुमाना पड़ रहा है, ड घुमाना पड़ रहा है, ढ घुमाना पड़ रहा है, द घुमाना पड़ रहा है, ह। यानी कि जिनको लिखने के लिए इस प्रकार से गोल प्रकार के घुमाना पड़ रहा है उन्हें गोल वर्ण कहते हैं। और इनको हलंत करने के लिए, इनको आधा करने के लिए उनके नीचे हलंत लगा देते हैं तो आधा हो जाते हैं। और रेफ वर्ण होता है, जैसे हमने बताया किसी को वर्ण को बोलने से बोलने के लिए कार बोलेंगे, जैसे ककार, खकार, फकार, इस, इस प्रकार से। लेकिन र वर्ण को बोलने के लिए रकार नहीं बोलेंगे, उसे रेफ बोलेंगे, केवल एक ही बात वर्ण है, बाकी सबको कार जोड़कर संबोधित करेंगे। बाकी इसको रेफ वर्ण बोलेंगे। रेफ वर्ण केवल एक ही है, यानी कि र वर्ण। इसके चार प्रकार हैं। तो रेफ के चार प्रकार कौन कौन से हैं देखिए, रेफ के चार प्रकार हैं। एक है इस प्रकार से प्रेम में, जैसे प्रेम में है तो नीचे र है, इस प्रकार। एक है ट्रक में, ये नीचे रहा इस प्रकार से है। एक है राम, यानी कि पूरा र है इस प्रकार से, और एक है उर्वशी, उर्वशी यानी कि आसमानी र जिसे बोलते हैं, उड़नतुआ र जिसे बोलते हैं। तो ये है। ये क्या होते हैं, ये जो नीचे होते हैं, सीधा सीधा आपका याद कर लें, जो र नीचे लगे रहते हैं, ये नीचे लगा है, यहाँ पर ये नीचे लगा है, वो पूरा होते हैं। यहाँ भी ये नीचे लगा है, नीचे का मतलब कि इस पड़ी पाई के नीचे, पड़ी पाई यहाँ पर यह है, पड़ी पाई यहाँ पर यह है, तो पड़ी पाई के जो नीचे होते हैं वो पूरा होते हैं। यहाँ पर र पूरा है, र पूरा है, यहाँ भी र पूरा है, यहाँ भी र पूरा है, र पूरा है, यानी कि ये जगह हर जगह र पूरे हैं। और तो अधूरा कौन है, तो प अधूरा है, तब ट अधूरा है, यहाँ पर तो कुछ है नहीं। जो ऊपर होते हैं उन्हें याद करें अधूरे होते हैं, जो ऊपर होते उड़ते रहते हैं अधूरा ज्ञान लेके उड़ते हैं। तो जो ऊपर होते हैं वो आसमानी यानी शिरो रेखा के ऊपर होते हैं, ऊपर केवल आसमानी रही होता है, वो अधूरा होता है। अधूरा होता है मतलब उसमें स्वर नहीं होता है, सीधी सी बात इसका ये मतलब है। तो आप इसे इस प्रकार से याद कर सकते हैं। शब्दकोश उपयोग की पद्धति, सबको शब्दकोश उपयोग पद्धति एक है, मतलब कि जिस प्रकार से अंग्रेजी में हम डिक्शनरी में, अंग्रेजी की डिक्शनरी में शब्दों को ढूंढते हैं, पहले ए आएगा फिर बी आएगा, ए के भी अगर दो हैं तो ए के बाद बी आएगा फिर बी आएगा, इस प्रकार से। तो इस hindi में कैसे ढूंढेंगे, तो hindi में शब्दकोश में क्या आता है, पहले अगर पूछा जाए तो आपको लगेगा कि अ आ छोटी बड़ी छोटा हूँ बड़ा हूँ, पहले स्वर आता है आता होगा, तो ऐसा नहीं है, पहले अंग आता है, फिर आ आता है, फिर अ आता है। तो सबसे पहले क्या आएगा, अंग आ अह, अंग चंद्रबिंदी अ, तो अंग आ अ, उसके बाद स्वर अ आ छोटी बड़ी छोटा बड़ी ये वो क्रम से। उसके बाद व्यंजन आएंगे क्रम से, जिस प्रकार से पिछला क्रम लिखे थे, लेकिन ध्यान देंगे क्रम में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होगा, यहाँ से छ में डिफरेंस होगा, ज्ञ में डिफरेंस होगा, त्र में डिफरेंस होगा, श में डिफरेंस होगा। हमने बताया था छ कैसे बना है, छ त्र ज्ञ स्र बताया था ना, चार संयुक्ताक्षर होते हैं, छ त्र ज्ञ और स्र होते हैं, चार संयुक्ताक्षर होते हैं। तो छ कैसे बना था, छ बना था क प्लस श से, छ बना था क प्लस श से और प्लस अ से, तो इसलिए क के जगह, क के बाद क्या आ जाएगा, छत्री छ आ जाएगा, क के बाद छ आ जाएगा। ज्ञ कैसे बना था, ज प्लस य से प्लस अ, ज्ञ यहाँ लिखा है, तो ज्ञ कैसे बनेगा, ज प्लस य प्लस अ से, तो ज्ञ जो है कि ज के बाद में आ जाएगा, ज के बाद में ज्ञ आ जाएगा। त्र कैसे बना है, त्र बना है तो प्लस र प्लस अ से, तो त के बाद में त्र आ जाएगा, तो त के बाद कहाँ गया, त्र, त के बाद त्र आ गया। उसके बाद स्र कैसे बना है, ट प्लस र और प्लस अ से, तो श के बाद स्र आ जाएगा, इस प्रकार से। अब आपको एक और क्वेश्चन दिया जा सकता है इसमें कंफ्यूज करने के लिए, जैसे छ जो बना है क श और अ से, तो अ को यहाँ से हटा दे और अ को इसी में जोड़ दे, अ को हटा दे, जब अ को हटाएगा तो क्या होगा, स पूरा हो जाएगा, तो क प्लस स भी इसको लिख सकते हैं। उसी प्रकार से इसे भी ज प्लस यहाँ भी लिख सकते हैं। अभी ये हलंत है, अभी ये ज प्लस यहाँ, अभी हलंत है, लेकिन अ को, अ को अगर हटा देंगे तो पूरा हो जाएगा, हलंत हट जाएगा। तो अभी र हलंत है, अ को चाहे जोड़ सकते हैं, हलंत हट जाएगा। तो इसी प्रकार सबको लिख सकते हैं, दो प्रकार से लिखा सकता है, ध्यान देंगे आप समझ गए होंगे। इसको अभी अभी हमने पीछे बताया था इसको तोड़ने के लिए, अभी हमने बताया ख को कैसे तोड़ेंगे, क प्लस श प्लस अ प्लस य प्लस ई। त्र को कैसे, क्षत्रिय को कैसे तोड़ेंगे, क प्लस स प्लस अ प्लस त प्लस र प्लस ई प्लस ई, यानी कि जो कुछ भी है उसमें लगा हुआ है सबको तोड़ देंगे। अब तोड़ देंगे, अब कहा कह रहा है कि किसको पहले रखेंगे, डिक्शनरी में किसको पहले रखना है, तो सबसे पहले सब शुरू हो रहे हैं क से, क सब में मिल रहा है तो क से हमें कोई आंसर नहीं मिलेगा। दूसरा देखते हैं, दूसरा में शुरू हो रहा है स से, अ से, तो सबसे पहले अ आता है ना, तो अ से दो शुरू हो रहा है, अ और ये, अ के बाद देखेंगे र आ रहा है यहाँ पर, यहाँ म आ रहा है, तो सबसे पहले म आएगा तो ये पहले नंबर पर आ जाएगा ये, उसके बाद ये आ जाएगा दूसरे नंबर पे आ जाएगा, ये पहले नंबर पे, ये पहले नंबर पे आ जाएगा, ये दूसरे नंबर पे आ जाएगा। उसके बाद इन दोनों को छोड़ दीजिए, इन दोनों को हटाइए। उसके बाद देखें इनमें देखेंगे क मिल गया है, स स य और स, स स ये मिल रहा है, स स ये, पहले य आएगा, स स स में और य में सबसे ये आता है तो तीन नंबर पर य मिल गया, इसको हटाइए। अब इनमें तीनों में स मिल रहे हैं हमें। अगला नंबर देखते हैं, अ आ रहा है, तीनों में अ मिल रहे हैं। फिर अगला देखते हैं, य आ रहा है और त आ रहा है, तो पहले त आएगा तो चार नंबर इसको दे दिए हम। फिर बचा क्या, य बचा और य यहाँ बचा, फिर अ आया यहाँ पर, य आया तो पाँच नंबर पहले आ गया ये, उसके बाद छः नंबर ये हो गया, छः नंबर ये। तो इस प्रकार से पहला नंबर पे एक आएगा। अच्छा ये बच गया क्या अभी? तो इस प्रकार से देख लेंगे कैसे होता है। इसी प्रकार से जो पहले आता है वो पहले के लिखते हैं। इस प्रकार से शब्दकोश उपयोग पद्धति ले, लेते हैं। आज का टॉपिक यहाँ खत्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अभी इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया आपने तो कर लीजिए, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट वाल Video देखने के लिए कर लीजिए। Video को अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।